Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to social school. इस वीडियो में Class 10th economics का एक चैप्टर जो है जिसका नाम है डेवलपमेंट, इस चैप्टर को हम कंप्लीटली पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं। आई प्रॉमिस यू वीडियो के एंड तक आपको चैप्टर की एकदम क्रिस्टल क्लैरिटी होगी, चैप्टर आपको बहुत बेहतरीन तरह से समझ में आने वाला है। चैप्टर का नाम है हमारा डेवलपमेंट, Class 10th economics का चैप्टर है। क्लास 9th में आपका इकोनॉमिक्स के साथ में एक तरह से कह सकते हैं कि आमना सामना हुआ था। क्लास 9th की इकोनॉमिक्स आपने पढ़ी, बड़े अच्छे टॉपिक्स थे, स्टोरी ऑफ विलेज पालमपुर, फिर आपने people as a resource, poverty को एक कॉन्सेप्ट की तरह समझा। अब आप Class 10th economics में जब आए हो, यहां पे भी आपको इकोनॉमिक्स में ऐसे ही कुछ अलग-अलग एस्पेक्ट्स जो है, जो आपकी इकोनॉमी में जो आपके इर्द गिर्द होते हैं उनके बारे में जानने को मिलेगा। थोड़ा सा और प्रिसाइज हो जाएंगी चीजें, जैसे क्लास 9 में बहुत रैंडम टॉपिक्स थे, poverty, story of village Palampur, ठीक है, यहां थोड़े प्रिसाइज होते चलेगी, जैसे ग्लोबलाइजेशन के बारे में, सेक्टर्स ऑफ इंडियन इकोनॉमी के बारे में, मनी के बारे में, क्रेडिट के बारे में, इन सारी चीजों के बारे में आप जानेंगे, सीखेंगे। अब देखिए एक और, एक और चीज इस पे क्या है, एक और चीज इस पे, ये जो पहला चैप्टर है डेवलपमेंट, ये बड़ा सा, बड़ा बहता हुआ सा चैप्टर है। बहता हुआ कैसे था कि विकास की अगर हम बात करते हैं तो अब विकास का नाम सुनते से बहुत सारे बच्चे सोच रहे होंगे सर विकास दुबे, नहीं, ठीक है, तो ये लोग जो भी हैं जो ऐसा सोच रहे हैं विकास दुबे, तो आप गलत सोच रहे हो। यहां पे विकास से हमारा तात्पर्य क्या है, यहां पे विकास से हमारा तात्पर्य यह है कि डेवलपमेंट जो है ना, मतलब अब हाँ विकास से हमारा तात्पर्य क्या है तो उसके आगे क्वेश्चन मार्क बन गया। क्यों? क्योंकि डेवलपमेंट जो है ये बहुत सब्जेक्टिव चीज है, मेरे लिए, आपके लिए, किसी और के लिए, किसी और के बाजू में जो है उसके लिए, सबके लिए डेवलपमेंट अलग-अलग होता है। फॉर एग्जाम्पल मैंने बोलते हैं कि देश के एजुकेशन सिस्टम में थोड़ा सा क्या है सुधार आ जाए तो हम कहेंगे कि हाँ विकास की राह पर है हम, ठीक है। लेकिन आप बोल सकते हो सर वो तो सब ठीक है, हमारे घर के सामने जो गड्ढे उसमें एक, एक दिन मेरी गाड़ी डूब गई थी, वो गड्ढे सही हो जाएंगे तो विकास हो जाएगा हमारा। समझ में आ रहा है? तो वही वाली चीज है कि डेवलपमेंट एक बड़ा वेग कंसेप्ट है। इंडिविजुअल्स जो है तो individuals have different ideas for development, fine. अब जो इंडिविजुअल्स हैं उन इंडिविजुअल्स से ही मिलके क्या बनती है कंट्री। मेरा कुछ आइडिया है डेवलपमेंट को लेकर, आपका कुछ आइडिया है डेवलपमेंट को लेकर, आपके बाजू वाले का कुछ आइडिया है डेवलपमेंट को लेकर, और हम सब क्या है 1 2 3 4 5 सब मिलके क्या करते हैं, देश बनाते हैं। तो जब हमारे इंडिविजुअल आइडियाज अलग-अलग हो सकते हैं डेवलपमेंट के लिए, तो ओवरऑल वे में आप क्या देखेंगे कि हमारा जो आइडिया है कंट्री के डेवलपमेंट को लेकर वो भी वेरी कर सकता है। समझ रहे हो ना? आप बोल दोगे क्या कि पूरे देश का विकास जब होगा जब हम क्या कर लेंगे, पूरे स-, अ, श-, अ, देश में सड़कें, सड़कें बना देंगे, ठीक है। वैसे कोई बोल देगा कि पूरे देश का विकास जब होगा जब हम पूरे देश में क्या कर देंगे, पीने योग्य पानी पहुंचा देंगे हर नल तक, ठीक। तो उससे क्या होगा कि जैसे इंडिविजुअल्स के नोशन वेरी करते वैसे कंट्री के भी नोशन वेरी करेंगे, और हम इस पूरे चैप्टर में इन्हीं क्वेश्चंस के इर्द गिर्द चीजें, अ, घुमाएंगे कि क्या डेवलपमेंट इनकम से रिलेटेड होता है, क्या डेवलपमेंट सिर्फ इनकम से रिलेटेड होता है, क्या डेवलपमेंट में इनकम के अलावा दूसरे फैक्टर्स होते हैं, ठीक है।
पैसा ही विकास है, तो ये विकास कहां तक है, ठीक है, आप पैसा नहीं खा सकते हो, आप पैसे पे सो नहीं सकते हो आप, तो उस तरह से क्या हो रहा है कि उस तरह से आप देखेंगे कि इंसान डेवलपमेंट के लिए इनकम के अलावा दूसरे एस्पेक्ट्स को भी ध्यान देता है। तो वो जो पूरे के पूरे एस्पेक्ट्स हैं वो इस हम चैप्टर में पढ़ेंगे, ठीक है। डेवलपमेंट, ठीक है, development as an idea is complex, interdisciplinary and related to the democratic political process. This is the line which is properly explaining. आपको एक बेसिक इंट्रो दे रहा हूं, उसके बाद में हम सब्सिक्वेंटली जैसे एक एक टॉपिक दिए हैं ना, वैसे एक एक टॉपिक को पढ़ते चलेंगे। तो ये लाइन जो है, ये लाइन समझा रही है डेवलपमेंट को, आपको हमारे रिलेशन को डेवलपमेंट के साथ में, कि डेवलपमेंट के साथ हमारा रिलेशन कैसा है, डेवलपमेंट को जब समझना है तो इनिशियली इतनी चीज समझ लीजिए कि development as an idea is complex, it is not simple. क्यों? क्योंकि मैंने बताया हर इंडिविजुअल के लिए अलग अलग हो सकता है, इंडिविजुअल से मिलकर देश बनता है तो देश का विकास कैसे होगा वो आइडिया अलग हो सकता है। फाइन, तो इस सेंस में क्या है कि डेवलपमेंट जो है ना, डेवलपमेंट का आइडिया अपने आप में बहुत कॉम्प्लेक्स है, इंटरडिसिप्लिनरी है। मतलब इंटरडिसिप्लिनरी मतलब क्या है कि डेवलपमेंट सिर्फ इकोनॉमिक्स तक सीमित नहीं है। हम क्या कहते हैं कि, अ, पुअर्स का पॉलिटिकल डेवलपमेंट होना चाहिए, शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब का पॉलिटिकल डेवलपमेंट होना चाहिए, मतलब कि उन्हें पॉलिटिकली भी एम्पावर किया जाए। तो डेवलपमेंट ऐसा एक ऐसी चीज है जो इंटरडिसिप्लिनरी है, जो एक, अ, कह सकते हैं सब्जेक्ट तक सीमित नहीं है। हम हिस्ट्री की बात करते हैं तो हम देखते हैं कि क्या किस समय से हिस्टोरिक मुगल्स पीरियड में या फिर कह सकते हैं, अ, अ, मुगल्स के अलावा जैसे देखो ब्रिटिश पीरियड में, तो हिस्टोरिकल नैरेटिव देखते हैं कि कितना डेवलपमेंट हुआ, कैसा हुआ। तो वो एक इंटरडिसिप्लिनरी चीज है which is related to the democratic political processes. यहां पे आपको क्या समझ में आना चाहिए, और क्योंकि हम एक डेमोक्रेटिक कंट्री में रह रहे हैं तो हम डेवलपमेंट पे डिबेट कर सकते हैं, बात कर सकते हैं, सवाल उठा सकते हैं, एक्सपेक्टेशंस रख सकते हैं। पटक दिए जाते हैं अगर तुम कहीं जर्मनी वर्मनी में क्या है, हिटलर के टाइम पीरियड में, तो आप डेवलपमेंट क्या है, हाँ जैसा हिटलर है वैसा डेवलपमेंट है, ठीक है, जो हिटलर वही डेवलपमेंट, हिटलर ही सब कुछ है। लेकिन आप एक डेमोक्रेटिक पॉलिटिकल प्रोसेस में इस मुद्दे को उठा सकते हैं, डिस्कस कर सकते हैं। तो I hope आपको एक ब्रॉड अंडरस्टैंडिंग समझ में आई कि development is, uh, not just a one word की विकास मतलब डेवलपमेंट, ठीक है। तो डेवलपमेंट क्या है, कॉम्प्लेक्स, एक इंटरडिसिप्लिनरी और एक, अ, एक ऐसी चीज है जो पॉलिटिकल डेमोक्रेटिक प्रोसेस का एक बहुत इंटीग्रेटेड पार्ट है, जिसे हम क्या करेंगे इस पूरे चैप्टर में पढ़ेंगे। किस तरह से पढ़ेंगे, तो these are the topics which we are going to cover. ऐसे टॉपिक्स आपको जो दिए हुए हैं बुक में क्या है, what development promises, different people, different goals, income and other goals, ठीक है। तो यहां पे आपको सब्सिक्वेंटली क्या देखो सारी चीजें लूप में जुड़ी हुई रहती है कि डेवलपमेंट हर इंसान के लिए अलग होता है, ठीक है। इनकम के अलावा भी डेवलपमेंटल गोल्स होते हैं और इंडिविजुअल से मिलकर जब नेशन बनता है तो नेशनल डेवलपमेंट क्या चीज होती है, ठीक है, वो हम क्या करेंगे ऐसे सब्सिक्वेंटली पढ़ेंगे। How to compare different countries and states. अब क्या हो गया कि सब बोलेंगे हम भी डेवलप, हम भी डेवलप। देखो आप, आप डेवलपमेंट को कैसे आइडेंटिफाई करोगे, अब डेवलपमेंट के बेसिस पर आप अलग-अलग देशों को कैसे कंपेयर करोगे, क्योंकि जब सब देश ये बोलेंगे कि हम डेवलप हो गए, हम डेवलप हो गए, लेकिन आपको कुछ क्राइटेरिया रखना होगा ना, तो वो क्या क्राइटेरिया हो सकता है। अब कंट्रीज को कंपेयर क्या सिर्फ आप इनकम के बेसिस पर करोगे? नहीं, इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरिया क्या हो से-, होते हैं जिससे आप कंट्रीज को कंपेयर करते हो। फॉर एग्जाम्पल अफगानिस्तान वाले बोल देंगे कि हमारे पास बहुत सारा पैसा है, लेकिन क्या वो फिर भी डेवलप्ड रहेंगे एट प्रेजेंट अगर देखें, ठीक है, तालिबान वाले केस में। तो उस तरह से क्या होता है, उस तरह से मल्टीपल एस्पेक्ट्स होते हैं। फाइन, तो इन अदर क्राइटेरियाज में पब्लिक फैसिलिटीज हो जाती है एक चीज, और ये जो पूरे डेवलपमेंट को लेकर लड़ाई है, इस डेवलपमेंट को लेकर जो लड़ाई है उसके ऊपर एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज आती है सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट, जो आपके इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक होगा जिसे हम कवर करेंगे, ठीक है, जिसे हम कवर करेंगे। तो ये पूरी कहानी होने वाली है, ठीक है, ये पूरी कहानी होने वाली है जिसे हम मजेदार तरीके से, जिसे हम बहुत ही इंटरेस्टिंग वे में इस पूरे के पूरे वीडियो में पढ़ेंगे। This is the video which you are required, ठीक है, which you are required to learn from. Clear हुआ? ये सारी चीजें हम क्या करने वाले हैं, पढ़ने वाले हैं। इंपॉर्टेंट चीज ये है कि टेलीग्राम चैनल की लिंक जो है वो आपको डिस्क्रिप्शन में दी है, टेलीग्राम चैनल जरूर से ज्वाइन कर लेना, वहां पर हम कनेक्टेड रहेंगे, आपको सारे अपडेट्स मिलते रहेंगे कि कब कौन सा सेशन आने वाला है, हम क्या चल रहा है क्या नहीं चल रहा है। साथ ही साथ अगर देखें, साथ ही साथ क्या है, Unacademy ऐप भी जरूर से डाउनलोड कीजिए, क्योंकि यहां पर आपको इस चैप्टर के नोट्स मिल जाएंगे, पीडीएफ आप डाउनलोड कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। इस पीडीएफ को डाउनलोड करने के साथ साथ में स्पेशल क्लासेस होती है, जैसे सेशन के बाद होती है, जहां पे आपके डाउट सॉल्व हो जाते हैं, पोल्स होते हैं, क्विज होते हैं, जो कि एब्सोल्युटली फ्री होती है, जहां पे आपको Unacademy ऐप के बारे में जानने को मिलता है। साथ ही साथ और भी मल्टीपल फीचर्स है, जैसे क्विज होते हैं, पोल्स होते हैं, ये सारी चीजें। क्लियर हुआ? और इन सारे फीचर्स को आप Unacademy ऐप पर एक्सप्लोर कर सकते हैं using the code DIGRAJ Digraj. जैसे मैंने आपको कम्युनिटी का बताया, तो एक कम्युनिटी सेक्शन होता है जहां से आप इस तरह से अपने नोट्स को डाउनलोड कर सकते हैं। समझ में आ गया ये चीज? चलिए, तो diving straight into the chapter, what development promises, different people different goals. ठीक है, डेवलपमेंट हर इंसान के लिए अलग अलग होता है। जैसे यहां पे आपके सामने क्या है, कुछ एग्जांपल्स हैं, कुछ एग्जांपल्स ऐसे हैं, ये देखो डिफरेंट पीपल, मतलब कोई किसान हो सकता है, कोई लड़कियां हो सकती है, ठीक है, कोई बिजनेसमैन हो सकता है, कोई ट्राइब्स हो सकते हैं, कोई लड़के हो सकते हैं। तो इस तरह से अलग अलग कैटेगरी के लोग आपको देखने को मिलेंगे। इस इमोजी को पहचानते हो? ये आपको चैप्टर में अलग अलग जगह मिलता है, ठीक है। आज इसका थोड़ा जूम इन वाला वर्जन आपके सामने आया, तो ये इमोजी है, ये अपना सिर खुजा रहा होता है। ये जहां पे भी चैप्टर में मैं लगाता हूं ना, यहाँ पे लगाया, यहाँ पे लगाया, तो उसका मतलब ये होता है कि आपको भी अपना वहां पे सिर खुजाना है, मतलब सोचना है कि क्या आ, ये जो स्टेटमेंट लिखा रहता है उसका मीनिंग क्या है, या फिर वाई वाला जो पार्ट रहता है वो इस इमोजी के थ्रू आता है, ठीक है। तो इस इमोजी को गले लगा के रखना, ठीक। अगली चीज क्या है, आ, अगली चीज ये कि डिफरेंट पीपल, तो मैंने आपको अलग अलग सेक्शंस लिख दिए यहाँ पे। अब इन अलग अलग सेक्शंस को आप देखो, हर एक सेक्शन का डेवलपमेंट को लेकर एक अलग आइडिया रहता है। कैसे हर एक सेक्शन का, कि एक फार्मर के लिए डेवलपमेंट का मतलब क्या होगा। फार्मर के लिए डेवलपमेंट का मतलब ये होगा कि उसे सही फसल के दाम मिल जाए। अब वही चीज अगर आप देखोगे तो अब क्या है, एक बिजनेसमैन जो है ना, उसको फसल के दाम से कुछ लेना देना नहीं है until and unless he is not engaged in the business activity which is related with agriculture, ठीक है। अगर वो बिजनेसमैन मान लो किसी आईटी प्रोडक्ट में काम कर रहा है, तो फसल के दाम बढ़े घटे, फसल पैदा हो ना हो, उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। उसका डेवलपमेंटल गोल क्या होगा कि फॉरेन एक्सचेंज रेट क्या चल रहा है, क्यों? क्योंकि अपने सॉफ्टवेयर बना बना के वो दूसरी देशों में बेचता है, ठीक है। तो उसका डेवलपमेंटल गोल ये होगा कि रुपी की वैल्यू जो है वो क्या हो जाए, और कम हो जाए, क्यों? ताकि वो यहां से सस्ते मतलब सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट्स बना बना के बेचे ताकि उसको ज्यादा पैसा मिल जाए। समझ में आ रहा है? गवर्नमेंट शायद टैक्स कम लगाए उसके ऊपर, उसका डेवलपमेंटल गोल ये हो सकता है।
समझ रहे हो? तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे अलग-अलग कैटेगरीज जो है, different people, different people में हैव डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल्स। एक बहुत अच्छी चीज समझाता हूँ मैं आपको। और हर एक जो कैटेगरी है, हर एक जो सेक्शन है, उसके डेवलपमेंटल गोल उसकी सराउंडिंग से डिराइव आउट होते हैं। सराउंडिंग से कैसे? जैसे मान लीजिए गर्ल्स की अगर हम बात करें, अब गर्ल्स अगर क्या है, रूरल एरिया की गर्ल्स हैं, तो रूरल एरिया की गर्ल्स जो है तो वो क्या चाहेगी कि अर्बन एरिया की तरह उन्हें भी थोड़ी फ्रीडम रहे, ठीक है, वो भी अपने भाई के बराबर क्या कर सके, पढ़ सके, वो लड़की भी अपने भाई के बराबर क्या कर सके, एक्टिविटीज में एंगेज हो सके, जितनी आजादी उसके भाई को है सोसाइटी, क्योंकि रूरल एरियाज में पेट्रियार्कल रहती है। अब क्या है, वैसे अगर आप ये बात करेंगे गर्ल्स अर्बन एरिया की है तो उनकी सराउंडिंग क्या बोलती है कि हाँ उन्हें आजादी है, बराबर है, लेकिन उसके बावजूद उनकी शायद कुछ और प्रॉब्लम्स होगी। उनकी प्रॉब्लम्स ये हो सकती है कि जॉब्स जो है वहाँ पे क्या है, जॉब्स में मेल और फीमेल के आ, कह सकते हैं सैलरी में जो डिफरेंसेस है वो डिफरेंसेस खत्म हो। समझ में आ रही मेरी बात? तो इस तरह से क्या है कि इंसान की सराउंडिंग जो रहती है वो उसके डेवलपमेंटल गोल्स को डिराइव आउट करने में एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। एक ये एक्सरसाइज दी गई है आपकी बुक में, इस एक्सरसाइज को समझना। क्या एक्सरसाइज दी गई है? तो इस एक्सरसाइज में देखोगे अलग-अलग कैटेगरी ऑफ पर्सन बताए गए। For example landless rural labourers, surrounding देखो क्या है कि वो लेबर है रूरल एरिया में, उसके पास जमीन नहीं है, तो उसके लिए डेवलपमेंट, उसके लिए विकास क्या होगा? उसके लिए विकास इतना ही होगा कि उसे जमीन मिल जाए, काम मिल जाए, तो more days of work and better wages, ठीक है। अब उसके पास जमीन नहीं है तो जमीन पा लेना तो उसके लिए राम राज्य जैसा हो जाएगा, लेकिन अब यह है कि चलो जमीन नहीं है तो कम से कम काम ही मिल जाए, सही कीमत पे काम मिल जाए, मतलब क्या सही सैलरी वगैरह मिल जाए। तो ऐसे डेवलपमेंटल गोल्स क्या कर सकते हैं, वेरी कर सकते हैं। Local school is available, provide, uh, local school is able to provide quality education for their children. अब क्या है, उसको ऐसा लगा कि मैं अपने बच्चों को विदेश तो पहुँचा नहीं सकता पढ़ाने, आसपास जो स्कूल है मैं वहाँ पे क्या कर दूँ, एक क्वालिटी एजुकेशन मिल जाए, सस्ती मिल जाए, ठीक है। तो इस तरह से क्या है, डेवलपमेंटल गोल्स और एस्पिरेशंस की जो बात की जाती है वो इंसान के सराउंडिंग से डिराइव आउट होती है। फॉर एग्जाम्पल क्या है, farmers who depend only on rain for growing crops, ठीक है, फार्मर्स जो रेन पर डिपेंडेंट होते हैं क्रॉप्स ग्रो करने के लिए, उनकी क्या होगी, अब उनके डेवलपमेंटल गोल क्या होंगे कि बारिश पे हम डिपेंडेंट है तो कहीं हमें सरकार क्या दे दे, थोड़ा सा आ, मतलब नहर वगैरह बना दे, हमारे खेतों तक पानी पहुँचा दे, ठीक है। या फिर उनका डेवलपमेंटल गोल ये होगा कि टाइम से बारिश हो जाए तो ही हमारा काम हो जाएगा। वैसे ही एग्जाम्पल है अर्बन अनएम्प्लॉयड यूथ। अब क्या है, शहर में अनएम्प्लॉयड एजुकेटेड और लगा देते हैं, पढ़ा लिखा है लेकिन शहर में लेकिन बेरोजगार है, तो उसके लिए क्या होगा, उसके लिए तो ये होगा कि शहर में कहीं उसे काम मिल जाए बस, ठीक है, रेगुलर वर्क मिल जाए ताकि वो अपनी स्किल्स का इस्तेमाल कर सके। तो ये आपको कैटेगरी से समझ में आई है, एक एक्सरसाइज है क्या कि developmental goals of different categories of persons are different. अब मेरी बात सुनो, यहां एक क्वेश्चन बनता है क्या कि why developmental goals of different people are different, तो आप बता सकते हो कि उनकी सराउंडिंग से उनके डेवलपमेंटल गोल्स डिराइव आउट होते हैं। और इस कंटेक्स्ट में आपको एक एग्जांपल के साथ लिखना है कि developmental goal for urban unemployed youth may be different from the developmental goal of landless rural labourers. समझ में आई इतनी कहानी? अब इसी कहानी को और आगे बढ़ाते हैं।
क्या आगे बढ़ाते हैं कि notion for development for different people is different, ठीक है। अब आप जिस देखोगे notion for development, notion for development is different for different people. अलग अलग सेक्शन के लोग हैं, अलग अलग सेक्शन के लोगों का जो वो है क्या कि कैसे विकास होगा, वो विकास को लेकर उनकी परिभाषा सबकी अलग अलग है, सोच सबकी अलग अलग है। यहां तक तो आपने सीख लिया। इसी के साथ साथ in fact, in fact at times two person और ग्रुप्स में seek things which are conflicting. अलग है वहां तक सही है, उसी के साथ साथ में एक प्रॉब्लम क्या हो जाती है, उसी के साथ साथ एक प्रॉब्लम ये हो सकती है क्या कि एट टाइम्स टू पर्सन और ग्रुप में seek things which are conflicting. Different developmental notions है वेल एंड गुड, लेकिन अलग होने के साथ साथ एक दूसरे के आमने सामने भी खड़े हैं। सबसे अच्छा, सबसे क्लासिकल एग्जांपल जो है वो ये डैम वाला है, समझा रहा हूं मैं आपको, देखो क्या है। तो एक इंडस्ट्रियलिस्ट जो है, ठीक है, एक इंडस्ट्रियलिस्ट का डेवलपमेंटल गोल ये हो सकता है कि डैम बना दिया जाए ताकि इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो, इलेक्ट्रिसिटी जनरेट हो तो क्या हो, मैं अपनी फैक्ट्री चला पाऊं, वो उसका डेवलपमेंटल गोल है, ठीक है, उसका डेवलपमेंटल गोल अलग है। दूसरा, ट्राइब जो है, ट्राइबल कम्युनिटी जो है, उनका डेवलपमेंटल गोल क्या हो सकता है, उनका डेवलपमेंटल गोल ये हो सकता है कि वो डैम बनाया ना जाए ताकि हमें हमारे घरों से बेघर ना किया जाए। अब डैम बनेगा तो जब क्या होगा, सब पानी में डूब जाएगी जगह, तो उन लोगों को अपना घर छोड़ के बाहर जाना पड़ेगा। समझ में आ रही है मेरी बात? तो इसके चलते आप क्या सीखे, इसके चलते आप ये सीखे कि डिफरेंट पीपल जो है ना, डिफरेंट पीपल में हैव डिफरेंट डेवलपमेंटल गोल, और अब डिफरेंट के साथ साथ क्या हो गया, कंफ्लिक्टिंग भी हो गए उनके डेवलपमेंटल गोल। कंफ्लिक्टिंग ऐसे हो गए कि अगर डैम बनेगा तो ट्राइब्स डिस्प्लेस हो जाएंगे, और ट्राइब्स ये चाहेंगे कि डैम ना बने तो इंडस्ट्रियलिस्ट को कभी बिजली नहीं मिल पाएगी। तो आप क्या सीखे, यहां तक आप क्या सीखे, यहां तक आप ये सीखे, कंक्लूजन निकालो, पहला टॉपिक आपका खत्म हो रहा है। यहां पे कंक्लूजन ये निकाल सकते हैं, so two things are quite clear. What are the two things? Different persons can have different developmental goals, ठीक है। What may be development for one may not be the development for other, it may even be destructive for the other. Different people may have conflicting developmental goals. Question किसी भी तरह से आ जाए, सवाल जो होता है सवाल बहरूपिया होता है, आपको एसेंस पकड़ना होती है। सवाल बहरूपिया होता है, क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन किसी भी फॉर्म में बना दिया जा सकता है कि explain how different people can have different as well as conflicting developmental goals, ठीक है। Different people have different developmental goals, explain this statement with example. Question किसी भी तरह से आएगा, एसेंस यही है। क्या दो चीजें सीखी हमने कि different people may have different developmental goals, पहला। दूसरा, दूसरा क्या है कि what may be development for one may not be the development for another, ठीक है, it may even be destructive और destruction for the other. Example dam वाला लिख दो, ठीक है, आराम से आपने इस कॉन्सेप्ट को समझ लिया। हाँ, ये जो अभी मुस्कुराए ना, इसी तरह से आपको क्या करना है, इसी तरह से एक एक कॉन्सेप्ट को समझते चलना, आंसर सारे आसानी से बनेंगे। समझ में आया? चलो, तो ये डेवलपमेंट हो गया। अब डेवलपमेंट में आप ये बताओ, एक एस्पेक्ट ये होता है कि हर इंसान, जैसे आप भी पढ़ रहे हैं, ठीक है, और आप जब पढ़ेंगे, सारा पढ़ने के बाद में अब आप क्या जॉब ढूंढेंगे, तो आपके लिए क्या एक basic idea, basic under current होगा कि आपको जॉब वॉब मिल गई, आप अच्छा पैसा कमाने लगोगे, आपका डेवलपमेंट हो जाएगा। ठीक है, बोल सकते हैं यार उन्होंने बहुत तरक्की कर ली। क्यों, कैसे बोलते हैं बहुत तरक्की कर ली? उन्होंने बहुत तरक्की ऐसी कर ली कि वो उनका बेटा तो पढ़ लिख गया, उसने काम कर लिया, उसने ये काम चालू कर दिया, तो उसका सही साठ सब कुछ जम गया है। ठीक है, तो ये क्या हो गया, डेवलपमेंट को हम किस चीज से जोड़ देते हैं, तरक्की को हम इनकम से जोड़ देते हैं, नौकरी से जोड़ देते हैं। ठीक है, वो एक एस्पेक्ट है, वो एक एस्पेक्ट है। सुनो, बहुत अच्छी चीज बता रहा हूं मैं आपको। पैसा जो होता है ना वो आपके ओवरऑल डेवलपमेंट का एक एस्पेक्ट होता है, लेकिन पैसा सब कुछ नहीं होता है जब आप डेवलपमेंट की सेल्फ सेटिस्फेक्शन की बात करते हो। एट टाइम्स क्या होता है, हम इनकम के अलावा दूसरे गोल्स को भी कंसीडर करते हैं। Try to understand the heading. Heading समझ में आ जाती है ना, जो टॉपिक की हेडिंग रहती है आधे से ज्यादा काम आपका हो जाता है, टॉपिक में अंदर कुछ नहीं होता। जब ये हेडिंग में समझाता हूं, जिस जिसको तब हेडिंग समझ में आ जाती है उसका आधा काम हो जाता है। समझ में आया? तो क्वेश्चन यही है कि डेवलपमेंट का जब सबका नोशन वेरी कर सकता है तो कुछ कॉमन चीज है ऐसी जहां पे सबके डेवलपमेंट सेम हो। जी हाँ, हर इंसान इनकम चाहता है, लेकिन हर इन, हर इंसान सिर्फ इनकम नहीं चाहता है। डेवलपमेंट की जब आप बात करते हो तो इनकम के अलावा भी दूसरे एस्पेक्ट्स होते हैं जिन्हें कंसीडर किया जाता है। इनकम के अलावा दूसरे एस्पेक्ट्स क्या होते हैं देखो, तो all your goals are not equal to high income only. सिर्फ देखो पैसा हर इंसान कमाता है जीवन में, समझ में आ रही है एक चीज, और पैसा कमाने के 777 तरीके भी होते हैं। लेकिन अब क्या होता है, ऐसा थोड़ा ना कि आप बैंक लूट लूट के बोल दोगे हाँ मेरा तो विकास हो गया सर, क्यों? क्योंकि मैंने विकास दुबे की तरह बैंक लूट के आ गया। नहीं, ठीक है, यहां क्या होगा, यहां पे आप हाई इनकम को सिर्फ गोल नहीं मानते हो, आप ईमानदारी को भी गोल मानते हो। ठीक है, आप क्या चाहते हो, आप ये चाहते हो कि आपकी रिस्पेक्ट भी हो, समझ में आ रहा है? तो हाई इनकम ओनली सिर्फ डेवलपमेंटल गोल्स नहीं होते, इंसान के गोल्स जो रहते हैं, ठीक है, वो हो सकता है ऑनेस्टी भी एक गोल हो कि मुझे पैसा मिल सकता था बहुत सारा, लेकिन मैंने क्या ऑनेस्टली अपना काम किया, कब तक किया, जब तक मुझे सब कुछ सही लगा। तो उस तरह से क्या हो रहा है, उस तरह से गोल जो है ना वो सिर्फ हाई इनकम नहीं होते हैं, उसके अलावा भी आप दूसरे एस्पेक्ट्स पे फोकस करते हो। There are goals other than income. कैसे अदर देन इनकम? तो beside seeking more income one way और the other, people also seek things like equal treatment, freedom, security and respect for others, no discrimination. ये सारे एस्पेक्ट्स भी होते हैं। अब ये सारे एस्पेक्ट्स क्या है, मतलब आप ऐसा थोड़ी ना रिस्पेक्ट फॉर अदर्स की जब हम बात कर रहे हैं तो रिस्पेक्ट फॉर अदर्स में आप उसको नाप पाओगे कि हाँ सर 500 रुपए की रिस्पेक्ट दे रहे हैं वो लोग, ठीक है, 1000 रुपए की रिस्पेक्ट दे रहे हैं। कुछ कुछ चीजें ऐसी होती है जो मॉनेटरी टर्म से बाहर होती है। अगर मान लो वहां पे क्या है, पार्शियलिटी है, तो ये क्या हो गया, ये मॉनेटरी टर्म्स के बाहर निकल गई चीजें। इंसान अब उसको पैसे के टर्म्स में नहीं तोल पाता, बोलता कि चलो मुझे वो एक, एक हजार रुपए सैलरी दे रहे हैं, लेकिन क्या हो रहा है, दस हजार रुपए, एक हजार रुपए की सैलरी दे रहे हैं, दस हजार रुपए का डिस्क्रिमिनेशन कर रहे हैं। तो कुछ ऐसी चीजें होती है कि जिन्हें आप पैसों के टर्म्स में नहीं तोल सकते हो। वो क्या होती है, वो नॉन मटेरियलिस्टिक होती है, वो इंडिविजुअल्स को कह सकते हैं इंटरनली सेटिस्फाई करती है। तो वही चीज यहां पे बताई गई है कि there are multiple goals other than income, जिसमें आप क्या देखेंगे, जिसमें आप ये सारे एस्पेक्ट्स को देखेंगे। तो our quality of life depends on material plus non material things. तो हमारी जो लाइफ की क्वालिटी है वो मटेरियल के साथ साथ नॉन मटेरियल चीजों पर भी डिपेंडेंट होती है। It will be wrong to conclude that what can not be measured is not important. ये बहुत अच्छी चीज बताई क्या कि लोगों को सिर्फ क्या दिखता है, लोगों को सिर्फ मॉनेटरी टर्म्स में चीजें दिखती है, लेकिन जिस चीज को मेजर नहीं किया जाता वो इंपॉर्टेंट नहीं होती है, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। जिस चीज को मेजर नहीं किया जाता इनफैक्ट वो ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। फॉर एग्जाम्पल रिस्पेक्ट हो गया, फाइन, अब आपको पैसे दे रहे हैं जरूर, कोई भी काम करवा रहे हैं तो, लेकिन आपको क्या बोल रहे हैं, पैसे देने के साथ में मतलब आपके साथ में डिस्क्रिमिनेशन हो रहा है, ठीक है, आपकी रिस्पेक्ट नहीं की जा रही है, तो वो क्या हो जाएगा, वो एक तरह से इंसान को ऐसा लगेगा ना ऐसे पैसे में आग लगा दी जाए, समझ में आ रहा है? तो वही एस्पेक्ट है यहाँ पे कि it will be wrong to conclude that what can not be measured. आप रिस्पेक्ट को पैसे में नहीं ना-, नाप सकते हो ना कि दस हजार रुपए की रिस्पेक्ट है ये, समझ में आ रहा है? तो जो मेजर नहीं किया जाता ऐसा जरूरी नहीं कि वो इंपॉर्टेंट नहीं हो, इनफैक्ट वो बहुत इंपॉर्टेंट होता है। जैसे यहाँ पे बताया गया what factors would you see before accepting a job, तो आप ये देखेंगे आपके घर से उसका डिस्टेंस कितनी दूर है, उस जॉब को एक्सेप्ट करने से पहले आप ये देखेंगे क्या वहां पे वर्किंग एनवायरनमेंट सेफ है, पता लग रहा है आपको क्या दे दिया, अफगानिस्तान में जॉब दे दी है, ठीक है, बोल दिया पैसे अच्छे देंगे जाओगे, तो आपको ये डर लगेगा जा तो चल, चले तो जाऊंगा सर, लेकिन वो पैसा और मैं हम दोनों वापस आए ना आए क्या पता, ठीक है। तो इस तरह से आप मल्टीपल फैक्टर्स देखते हैं। जैसे विमेन है तो विमेन काम पे जा रही महिलाएं, वहां पे ये भी देखेंगी वो कि कोई डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं उनके बीच में, वर्किंग एनवायरनमेंट वहां पे, अ, फ्रेंडली है, सेफ है या नहीं है, समझ में आया? तो वही एग्जाम्पल है। तो अब इस एग्जाम्पल से हम कंक्लूड क्या कर सकते हैं, इस सिंपल से एग्जाम्पल से हम कंक्लूड ये कर सकते हैं कि जब भी हम हमारे डेवलपमेंटल गोल्स की बात करते हैं तो इनकम के अलावा भी हम दूसरे गोल्स को कंसीडर करते हैं, दूसरे गोल्स को कंसीडर करते हैं तो वी कैन कंक्लूड। अगर क्वेश्चन आता है कि what do you understand, uh, what are the goals other than income, explain in brief, ठीक है, what are the goals other than income, तो आप इन सारे गोल्स के बारे में लिखोगे, these are the goals other than income, और लास्ट में कंक्लूजन में आप क्या लिखोगे, similarly for development people, uh, look at mix of goals, ठीक है, similarly for development people look at mix of goals. जब हम डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हम मिक्स ऑफ गोल्स पे, uh, मिक्स ऑफ गोल्स को कंसीडर करते हैं। हम ये देखते हैं कि हाँ डेवलपमेंट में सिर्फ इनकम एक चीज ना रह जाए, इनकम के अलावा भी दूसरे एस्पेक्ट्स को कंसीडर किया जाता है। क्लियर हुआ ये चीज? ये आंसर क्लियर हो रहा ना कि what are the goals other than income, ठीक है, why other, uh, in other factors other than income plays a very important role. वही अगेन वाली बात है कि क्वेश्चन बहरूपिया होगा, अलग-अलग तरह से आ जाएगा। जैसे एक एग्जांपल, अब क्या हो रहा है, ही वाज, इस मूवी में जैसे अगर आप देखेंगे तो इस मूवी में इनके पास गवर्नमेंट जॉब थी एम एस धोनी के पास में, लेकिन फिर भी he was not feeling satisfied. क्यों? क्योंकि उनका गोल जो था ना वो इनकम और सेटल होना नहीं था, वो क्या था, और भी हायर एस्पिरेशंस थे। समझ में आ रहा है? तो वो एक एग्जाम्पल था बस। अब आगे बढ़ते हैं, नेशनल डेवलपमेंट की अगर हम बात करें, नेशनल डेवलपमेंट से आपको क्या समझ में आता है ये बताओ। नेशनल डेवलपमेंट की अगर बात की जाए तो नेशनल, जैसे आपको क्या बताया कि इंडिविजुअल्स के गोल वेरी कर सकते हैं। अब इंडिविजुअल्स के जब गोल वेरी कर सकते हैं तो इंडिविजुअल्स एक इंडिविजुअल, दो इंडिविजुअल, चार इंडिविजुअल, चार सौ इंडिविजुअल, चार हजार इंडिविजुअल, सारे इंडिविजुअल मिलके क्या करते हैं, सारे इंडिविजुअल मिलके ही कंट्री बनाते हैं, नेशन बनाते हैं। तो अब तो यहाँ पे क्या हो गया सर, स्यापा हो गया। क्यों? क्योंकि इतने सारे इंडिविजुअल्स जब रहेंगे तो सबके अलग अलग डेवलपमेंटल गोल, जैसे ऐसे नहीं था शादी में फूफा मौसा सब खड़े हो जाते हैं तो वो क्या बोलते हैं, अरे अरे ऐसा खाना बनेगा, टेंट ऐसा लगेगा, अब सबकी सुनोगे तो क्या शादी नहीं हो पाएगी। तो उस केस में क्या है, वही हमारे देश में भी हो जाएगा कि अगर डेवलपमेंट के सबके नोशन वेरी करते हैं तो आप किसकी सुनोगे किसकी नहीं सुनोगे, ठीक है, किसकी सुनोगे किसकी नहीं सुनोगे। तो what is national development? National development is the overall development of the nation, how we should pursue, what should be our priorities, वो नेशनल डेवलपमेंट हो गया when it comes to the development of nation, ठीक है, वो नेशनल डेवलपमेंट हो गया। अब क्या है, इंडिविजुअल सीक डिफरेंट गोल, जिस तरह से हर एक इंडिविजुअल के अलग अलग गोल होते हैं तो उन इंडिविजुअल्स का नोशन जो है, ठीक है, उन इंडिविजुअल्स का नोशन जो है नेशनल डेवलपमेंट को लेकर, वो भी क्या करेगा, it is also likely to be different. उन, उन इंडिविजुअल्स का आइडिया जो है डेवलपमेंट को लेकर वो भी वेरी करेगा ही करेगा। अब जब वो वेरी करेगा तो इसके चलते क्या है, जैसे वही वाला कि जैसे डेवलपमेंटल गोल सबके वेरी होते हैं तो उनका आइडिया नेशनल डेवलपमेंट को लेकर भी वेरी करेगा। अब यहां पे समस्या आ गई कि किसकी बात माने किसकी बात ना माने, ठीक है, किसकी बात माने किसकी बात ना माने। समझ में आ रहा है थ्रेड पकड़ना कि जब इंडिविजुअल से मिलकर बनता है देश, हर इंडिविजुअल का अपना डेवलपमेंटल गोल अलग होता है, तो हर इंडिविजुअल का जो नोशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट रहेगा, नोशन मतलब क्या होता है, एक चीज एक बार समझा देता हूं कुछ बच्चों को, ऐसा है कि पूरी रामायण खत्म हो जाती है उसके बाद पूछते हैं सीता कौन, ठीक है। तो यहां पे नोशन का मतलब ये होता है कि आपका आइडिया, आपके विचार क्या है, ठीक है। तो नोशन फॉर नेशनल डेवलपमेंट भी क्या करेगा, पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा, पर्सन टू पर्सन वेरी करेगा। और इसी के चलते आपको क्या देखने को मिलता है, इसी के चलते आपको एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क देखने को मिलता है। जिस तरह से धमाल मूवी में बड़ा सा डब्ल्यू ढूंढ रहे थे ना लोग, वैसे यहाँ पे एक देश के राष्ट्र के विकास की बात जब की जाती है तो सवाल यही आता है, एक बड़ा सा क्वेश्चन मार्क। क्या बड़ा सा क्वेश्चन मार्क आता है कि आप कैसे डिसाइड करोगे कि what should be the priority in national development, how we should pursue the national development, ठीक है। तो it is very important to keep in mind that different persons could have different as well as conflicting notions for the country's development also, and how to decide what is best. और इस केस में आप देखते हैं, इस केस में आप क्या देखते हैं, इसका आंसर आपकी बुक ने क्लियरली दिया नहीं है, लेकिन मैं आपको समझाता हूं। तो इस केस में क्या होता है, इस केस में यह देखा जाता है कि maximum benefit to the maximum maximum people कैसे हो सकता है। वही वाला एग्जांपल उठाओ अपना डैम वाला। तो डैम वाले एग्जांपल में मैंने आपको समझाया कि different people have different developmental goal. कोई बोल रहा है कि डैम बनना चाहिए, कोई बोल रहा है डैम नहीं बनना चाहिए। दोनों के डेवलपमेंटल गोल अलग अलग है, ठीक है, लेकिन डेवलपमेंटल गोल अलग होने के साथ साथ में कंफ्लिक्टिंग भी है, आमने सामने खड़े हैं वो। डैम बन जाएगा तो इतने लोग विस्थापित हो जाएंगे, इतने लोगों को क्या करना पड़ेगा, डिस्प्लेस करना पड़ेगा, इतने लोगों को अपना घर परिवार, वो जो आंगन था उनका, जिन पेड़ों के नीचे वो रहते थे, वो सब कुछ छोड़ के जाना पड़ेगा। फिर भी सरकार डैम बनाती है, बताओ, ठीक है। तो अब उनके लिए तो बिल्कुल भी नोशन फॉर डेवलपमेंट नहीं था ना कि डैम बने, लेकिन डैम बना, ठीक है। तो इस केस में सरकार ने कैसे तय कर लिया कि डैम बनना चाहिए? तब क्या होता है, सरकार ऐसे द्वंद से, गवर्नमेंट जो है इस तरह के डिलेमा से डेली गुजरती है। और उस उस सिचुएशन में maximum benefit of the maximum people, इस प्रिंसिपल को कहीं ना कहीं याद किया जाता है कि नेशनल डेवलपमेंट को लेकर भी इंडिविजुअल्स का जो डेवलपमेंट है, आ, मतलब नेशनल डेवलपमेंट को लेकर इंडिविजुअल्स का भी वैसा ही डिलेमा रहता है जैसा नेशनल इंडिविजुअल डेवलपमेंट का रहता है, ठीक है। तो उस केस में क्या तय किया जाए देश के विकास के लिए, तो तय ये किया जाता है कि जहां पर लोगों को मैक्सिमम बेनिफिट्स मिल रहे हो उस चीज को परस्यू किया जाए। तो डैम डैम इसीलिए बनाया जाता है क्या कि माना कि 50 लोग डिस्प्लेस होंगे लेकिन 5000 लोगों के घर में बिजली पहुंच जाएगी, 5000 लोगों आ, को जॉब मिल जाएगी क्योंकि इंडस्ट्रीज वगैरह चलेंगी, ठीक है, पानी मिल जाएगा 5000 लोगों को। तो उनमें देखा कि यार चलो पांच लोग डिस्प्लेस हो रहे हैं, हम उनके लिए दुखी हैं, लेकिन क्या होगा, नेशन के डेवलपमेंट को तो सोचा जाना पड़ेगा ना। तो उस तरह से क्या है, ये नेशनल डेवलपमेंट हो गया। अब मान लो क्या है, सारे राष्ट्र विकसित हो गए, मिठाई उठाई बंटवा दो, सारे नेशंस जो है डेवलप हो गए। अब सवाल हमारे सामने ये आता है कि जब अलग अलग नेशंस डेवलप हो गए तो कौन डेवलप हुआ है कौन नहीं हुआ है, ये आप कैसे तय करोगे? आप बोलोगे सर कैसे गोल गोल क्वेश्चन घुमा रहे हो आप, समझो एक बार अच्छे से समझाता हूं। क्योंकि नोशन फॉर डेवलपमेंट जो है ना कि डेवलपमेंट क्या है, ये हर देश के लिए वेरी करेगा। जैसे इंडिविजुअल से मिलकर देश बना है तो सारे देश अलग अलग अपने अपने इंडिविजुअल से मिलकर बने। अब पाकिस्तान है एक एग्जांपल, ठीक है, सीरियसली मत लेना लेकिन समझो, पाकिस्तान के लिए डेवलपमेंटल गोल क्या है, उन्होंने गिनती कर ली कि यार हमारे इतने सारे लोग टेररिस्ट बन गए, हम तारों के नीचे से घुस के इंडिया पहुंच गए, हमारा डेवलपमेंट हो गया। और हमारा डेवलपमेंट क्या है, हमारा डेवलपमेंट ये है कि वो तारों वारों में नहीं उलझे लेना है, हमें कहां जाना है, चांद तक जाना है। इंडिया का डेवलपमेंटल गोल ये हो गया। तो अब देखो क्या है, पाकिस्तान ने टेररिस्ट बना के तारों के नीचे से अगर इंडिया पहुंचा दिए तो वो क्या बोल देगा, वर्ल्ड में गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में लिखवा देगा कि हमारा डेवलपमेंट हो गया, ठीक है। लेकिन इंडिया क्या बोलेगा कि हमारा डेवलपमेंट का मतलब ये थोड़ी ना है कि हमें बस तारों के नीचे से इधर उधर जाना है, हमें तो चांद तक जाना है। तो हम अगर चांद पे पहुंच रहे हैं तब हम बोलेंगे कि हमारा डेवलपमेंट हो गया। तो हम वाकई में डेवलपमेंट कर चुके हैं कि हम चांद तक पहुंच गए। और पाकिस्तान बोलेगा कि नहीं नहीं, हमारी तो डेफिनेशन ही उतनी थी कि हम बस इंडिया कश्मीर तक पहुंच जाएं तारों के नीचे से। तो यहां पे क्या केस हो रहा है, अलग अलग इंडिविजुअल्स के जब डेवलपमेंटल गोल वेरी कर सकते हैं, वैसे ही देश के डेवलपमेंटल गोल्स भी वेरी कर सकते हैं। किस देश के लिए विकास का मतलब क्या है वो वेरी कर सकता है, ठीक है। अब इस स्थिति में क्या होगा, इस स्थिति में जैसे अगर आप देखोगे तो इस स्थिति में सवाल यह आता है कि आप कंपेयर कैसे करोगे, क्यों? क्योंकि पाकिस्तान अलग छाती पीट रहा है कि हम भी डेवलप हैं, ठीक है, और लेकिन अब उसने अपने नोशन के हिसाब से बोल दिया। तो आपको एक कंट्रीज का डेवलपमेंटल लेवल कंपेयर करने के लिए कोई बेंचमार्क तो रखना पड़ेगा ना। तो यहां पे सवाल वही निकलता है, how to compare different countries और स्टेट्स। जब सब बोल रहे हैं कि हमने हमारे हिसाब से डेवलपमेंट कर लिया, ऐसा थोड़ी ना चलता है। तब आपको क्या करना पड़ेगा, तब आपके सामने ये सवाल आएगा और इस सवाल का जवाब देना पड़ेगा कि how to compare different countries and states. आप अलग अलग कंट्रीज को, अलग अलग स्टेट्स को कंपेयर कैसे करोगे, ये सवाल आएगा आपके सामने, ठीक है। तो क्योंकि डेवलपमेंट डेवलपमेंट का क्या एस्पेक्ट है कि different notions for different people, development को लेकर अलग अलग लोगों के अलग अलग नोशन होते हैं। तो अब वही निकलता है कि how come some countries are generally called developed and others are called under developed. और इसी बेस जब सबका नोशन अलग अलग है, वही वाला पॉइंट है, सबका नोशन अलग अलग है, किसी के लिए तारों के नीचे से आ जाना ही डेवलपमेंट है, किसी के लिए चांद तक जाना डेवलपमेंट है। तो आप किसे डेवलप्ड और किसे अंडर डेवलप्ड, किसे लेस डेवलपिंग, किसे डेवलपिंग
आ, मतलब कमिंग सून कहोगे, तो वो वो स्थिति कैसे डेवलप होगी, ठीक है, वो स्थिति कैसे बनेगी? समझ में आई मेरी बात? बहुत गहराई से बता रहा हूं मैं आपको कि जब सबके लिए आइडिया अलग अलग है तो आप किसी को डेवलप किसी को अंडर डेवलप कैसे कहोगे, कैसे कंपेयर कर दोगे, ठीक है, कैसे कहोगे, कैसे कंपेयर कर दोगे? आपको कोई बेंचमार्क तो निकालना होगा ना। तो वो कॉमन बेंचमार्क हमने क्या निकाल दिया, वो कॉमन बेंचमार्क हमने इनकम निकाल दिया, ठीक है। अच्छी बात है कि हाँ, जिसके पास ज्यादा पैसा वो डेवलप, जिसके पास पैसा कम है वो लेस डेवलप्ड या फिर अंडर डेवलप्ड। लेकिन यहां पे भी दिक्कतें हैं कुछ, अभी बताता हूं कि इस चीज में क्या दिक्कत है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपने क्या किया, आ, आपकी स्कूल का एक एग्जाम्पल लेते हैं, understand with the example of comparing students in your class. अब आपको आपकी क्लास में कबड्डी की टीम बनाना थी, ठीक है, कबड्डी की टीम बनाना थी, तो आप क्या करेंगे, बच्चों को किस क्राइटेरिया पर निकालोगे? आप ये थोड़ी बोल देंगे जिसके नंबर ज्यादा आते हैं चलो वो कबड्डी की टीम में खेलने जाएंगे। क्यों? क्योंकि वहां पे मैथ्स के इक्वेशन सॉल्व नहीं करना है, वहां पे आपको कबड्डी की टीम बनाना है, ठीक। और वहीं पे अब आपने बोल दिया कि ओलंपियाड या फिर क्या कह सकते हैं कि कोई क्विज वगैरह में जाना है, ठीक है, तो क्विज वगैरह में जाना है तो वहां पे आप जो टीम बनाओगे, अब ये नहीं बोल दोगे चलो कबड्डी की टीम को ही क्विज करवा देते, क्यों? क्योंकि वहां पे आंसर सॉल्व करना है, बेंच नहीं तोड़ना है। समझ में आ रही मेरी बात? तो इस तरह से क्या होता है कि आप कंपेयर करोगे कंट्रीज को, तो हो सकता है जिस कंट्री में बहुत ज्यादा पैसा हो, ठीक है, बहुत ज्यादा पैसा हो, लेकिन वहां पे लोग सुखी नहीं है, ठीक है, लोग वहां पे क्या है, पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, वहां पे करप्शन बहुत ज्यादा है, वहां पे टेररिज्म बहुत ज्यादा है। समझ रहे हो मेरी बात को? तो उस तरह से क्या है कि usually we take one or more important characteristics of persons and compare them based on their characteristics, ठीक है। इसीलिए क्या है, आप एक characteristic one size fits for all वाला फॉर्मूला यहां नहीं चलेगा। लेकिन समस्या वही है फिर एक और क्या, लेकिन कैसे कंपेयर करोगे? तो बेसिकली क्या है, जैसे अगर आप देखोगे वही गुड बॉयज बैड बॉयज वाली जो कहानी रहती है कि आप आपके स्कूल के एग्जाम्पल जैसे समझोगे तो हर इंसान को एक पैरामीटर पे नहीं नाप सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, मल्टीपल क्राइटेरिया का इस्तेमाल करना पड़ेगा। तो कंट्रीज को भी कंपेयर आप सिर्फ इनकम के बेसिस पे मत करो। क्यों? क्योंकि इनकम के बेसिस पे हो सकता है कहीं किसी देश में पैसा बहुत ज्यादा हो वो रिच कंट्रीज कहलाए, किसी देश में पैसा कम हो वो पुअर कंट्रीज कहलाए, लेकिन अलग अलग नोशन फॉर डेवलपमेंट अलग हो सकते हैं, तो वहां पे आपको कुछ कॉमन क्राइटेरिया निकालना पड़ेंगे। इस चीज को अच्छे से समझ लेना, क्योंकि यहां से अब जो आगे चैप्टर बनेगा तो वो इस क्वेश्चन पे ही बनेगा। ये क्वेश्चन मैंने आपको हिंट दे दिया है, इस क्वेश्चन पे ही आगे हमारा चैप्टर बढ़ेगा, अभी आपको ऑटोमेटिकली समझ में आ जाएगा। चलो एक बार अब हम रिकैप करेंगे यहां पे, फिर यहां से आगे बढ़ेंगे। क्या हो रहा है कि डेवलपमेंट जो है, ठीक है, तो डेवलपमेंट क्या है, development varies for country to country, ठीक है। डेवलपमेंट जो है तो क्या करता है, वेरी करता है, वेरी, ठीक है, वेरी करता है कंट्री टू कंट्री। तो यहां पे अब क्या है, मतलब डेवलपमेंट का नोशन जो है, नोशन जो है, डेवलपमेंट का नोशन जो है वो वेरी करता है कंट्री टू कंट्री। तो यहाँ पे आपको कुछ एक कॉमन क्राइटेरिया जो लेना चाहिए वो इनकम लेना चाहिए। इनकम सब कुछ नहीं दर्शाता, लेकिन एक क्या है, बेसिक पैरामीटर हो गया। फॉर एग्जाम्पल जैसे क्या है कि जैसे वो नहीं होता कुछ कुछ एग्जाम्स में, कुछ कुछ एग्जाम्स में ऐसा रहता है कि मल्टीपल स्टेजेस रहती है, लेकिन एक प्रीलिमिनरी स्टेज जो रहती है तो उसमें क्या बोलते हैं कि कम से कम 50% तो होना चाहिए। तो कम से कम 50% पे क्या हो जाएगा, सब लोग आ जाएंगे। तो वैसे ही कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए एक बेसिक मिनिमम रिक्वायरमेंट जो है वो इनकम को लिया जा सकता है कि income is considered to be one of the most important. It is not the most important,
One of the most important attribute of comparing countries. Jin countries के पास में खूब पैसा होगा वो कंट्रीज क्या कहेंगे अपने आप को, वो कंट्रीज कहेंगे कि वी आर रिच, ठीक है। जिन कंट्रीज के पास पैसा नहीं होगा, मैं गरीब हूं, तो उस तरह से वो क्या कहलाएगी, रिच कंट्रीज कहलाएगी। कर दिया आपने कंपेयर, तो इनकम को एक एस्पेक्ट माना जा सकता है, इनकम को कंपैरिजन का एक एस्पेक्ट माना जा सकता है। लेकिन इनकम में भी एक दिक्कत है। कैसे? सबसे पहला सवाल ये आता है, what is the income of a country. आपकी, मेरी, ठीक है, आपके पड़ोसी की, हमारी इनकम पता लगाई जा सकती है। क्यों? क्योंकि हम काम करते हैं, हमारे पास सैलरी आती है तो उससे हमें इनकम पता चल जाती है। लेकिन, लेकिन अब बात आती है किस चीज की, कंट्री की। तो आपने कभी देखा कि कंट्री टिफिन टांग के जा रही है काम पे, ठीक है, और बोलती है कि हाँ महीना खत्म हो गया, मुझे इतना पैसा मिल गया। कंट्री की इनकम कैसे पता करोगे आप, ठीक है। तो what is the income of the country, आप कंट्री की इनकम कैसे पता करोगे? तो income of the resident of country is equal to the total income of that country, ठीक है। अब यहां से आपको सीखते चलना है एक एक करके, क्या कि आप कंट्री की इनकम कैसे पता करोगे? कंट्री काम पे नहीं जाती कभी, ठीक है, लेकिन कंट्री में जो लोग रह रहे हैं ना, वो लोग जो रह रहे हैं, तो income of all the residents of country, तो जितने भी लोग रह रहे हैं उन सभी की इनकम को अगर मिला दोगे आप, तो उन सभी की इनकम को मिलाने पे आपको क्या मिल जाएगा, उस कंट्री की टोटल इनकम मिल जाएगी। कॉन्सेप्ट्स आएंगे यहाँ पे, कॉन्सेप्ट ध्यान रखना। आपको क्या मिल गया, टोटल इनकम। तो फॉर एग्जांपल क्या है, फॉर एग्जांपल कंट्री ए है, कंट्री ए में क्या है, कंट्री ए में जैसे देखोगे, ठीक है, कंट्री ए में uncle one, uncle two, aunty three, aunty four, इस तरह से चार लोग थे, चारों लोगों ने काम किया, चारों लोग हजार हजार रुपए कमाते थे, तो कितना हो गया, चार हजार रुपए। तो ये क्या हो जाएगा, कंट्री की टोटल इनकम हो जाएगी, ठीक है, टोटल इनकम हो गई, ये कंट्री की टोटल इनकम हो गई। वहीं पे अगर हम इधर आते हैं तो अब क्या हो रहा है, कंट्री बी थी, कंट्री बी में क्या हो गया, कंट्री बी में, कंट्री बी में uncle one, uncle two, uncle three, aunty three, ठीक है, इस तरह से क्या हो गया कि छह लोग थे, छह लोग यहां पे भी क्या कर रहे हैं, यहां पे छह लोग जो है, तो यहाँ पे छह लोग क्या कर रहे हैं, मान लो पांच पांच सौ रुपए कमा रहे हैं, पांच पांच सौ रुपए कमा रहे हैं, ठीक है। तो अब सिक्स फाइव से कितना हो जाएगा, थर्टी है ना आई गेस। तो यहाँ पे तीन हजार रुपए जो है, तो तीन हजार रुपए क्या हो जाएगी, इस कंट्री की टोटल इनकम हो जाएगी। आगे समझ में? तो टोटल इनकम क्या रहेगी, टोटल इनकम ये रहेगी कि जितने भी कंट्री के अंदर टोटल पॉपुलेशन है, टोटल पॉपुलेशन की इनकम मिला दोगे आपको टोटल इनकम मिल जाएगा। अब इससे क्या एक फायदा मिलेगा आपको, इससे एक फायदा ये मिलेगा कि आप ऐसे कंपेयर कर सकते हो कि हाँ सर क्या हो रहा है, ऐसे कंपेयर कर सकते हो ना कि कंट्री ए में चार हजार रुपए कमा रहे थे तो वो कंट्री बी से ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, कंट्री बी से ज्यादा पैसे कमा रहे हैं, तो कंट्री ए जो है हम कंपेयर कर देंगे कि वो रिच है, कंट्री बी जो है वो पुअर है। लेकिन यहां फिर एक सवाल आ गया, ठीक है, क्या सवाल आ गया, ठीक है, total income is not such a useful measure. क्यों एक यूजफुल मेजर नहीं है? सवाल आपके मन में जो आया, मैं आपके मन में तो कुछ नहीं आया, मैंने आपको सवाल दे दिया कि टोटल इनकम से आप कंपेयर जरूर कर सकते हो, लेकिन वो एक यूजफुल मेजर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा समझना। वापस उसी एग्जाम्पल पे आते हैं, वापस उसी एग्जाम्पल पे जैसे आते हैं तो हमें समझ में आएगा कि यहां पे कंट्री ए जो थी हमारी, कंट्री ए में चार लोग थे, ठीक है, चार लोगों की इनकम कितनी थी, चार हजार थी, ठीक है, चार लोगों की चार हजार इनकम थी। कंट्री बी में जैसे अगर आप देखोगे तो कंट्री बी में कंट्री बी में एग्जांपल हम थोड़ा चेंज कर देते हैं। हाँ, कंट्री बी में क्या होगा, कंट्री बी में हम जैसे देखेंगे कि कंट्री बी में पाँच लोग, नहीं, कंट्री बी में हम कर देते कितने, नौ लोग कर देते हैं, ठीक है, नाइन पीपल। तो कंट्री बी में हमने नौ लोग कर दिए, नौ लोग पांच पांच सौ रुपए कमा रहे थे, तो उनकी टोटल इनकम कितनी हो जाएगी, उनकी टोटल इनकम हो जाएगी चार हजार पांच सौ। एग्जाम्पल अच्छे से समझना, ठीक है। तो यहाँ पे आप देखोगे मोटा माटी अगर पिक्चर देखोगे ना तो आपको समझ में क्या आएगा कि चार हजार पांच सौ रुपए कमा रहे हैं कंट्री बी में, कंट्री बी रिच है, कंट्री ए पुअर है, क्योंकि वो तो चार हजार रुपए कमा रहे हैं। लेकिन ये टोटल इनकम का क्राइटेरिया जो है ये अपने आप में कंप्लीट क्यों नहीं है, यूजफुल क्यों नहीं है, क्योंकि इसमें आप ग्राउंड रियलिटी जैसे देखोगे ना तो यहां नौ हजार, मतलब यहां चार हजार पांच सौ रुपए नौ लोग कमा रहे हैं और यहां चार हजार रुपए मात्र चार लोग कमा ले रहे हैं। अगर यहां पे नौ लोग हो जाते हैं चार की जगह तो ये कितना हो जाता, ये नौ हजार हो जाता। फिर बोलते क्यों भाई, ठीक है, क्या हाल चाल, तो ये डबल हो जाता ना सीधा। तो उस सेंस में क्या है, उस सेंस में आप सिर्फ टोटल इनकम को कंसीडर करोगे अगर, तो टोटल इनकम क्या होगा, एक यूजफुल मेजर नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि it is not the exact reality of the country. Population size varies from country to country and depending on that population size आपको क्या देखने को मिलता है, अलग अलग डेटा देखने को मिलेंगे। तो टोटल इनकम के हिसाब से तो अगर इंडिया और चाइना को देखोगे तो इंडिया और चाइना में इतनी जनता जनार्दन है कि सब कुछ कुछ भी थोड़ा थोड़ा भी कमाएंगे तो भी क्या एक बहुत बड़ा फिगर हो जाएगा। क्यों? क्योंकि जनता बहुत ज्यादा है ना। तो पॉपुलेशन एक फैक्टर है जो वर्ल्ड वाइड क्या है, इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है, अनइवन है। और इसके चलते अगर आप सिर्फ टोटल इनकम को क्या कंसीडर करोगे, इसके चलते आप सिर्फ टोटल इनकम को अगर क्राइटेरिया कंसीडर करके चलोगे कंपैरिजन के लिए तो आपको एग्जैक्ट रिजल्ट यील्ड नहीं करेंगे। Therefore comparison should be based on the average income. हाँ, अगर ये किया जाए, क्या किया जाए कि इस कंपैरिजन को आप टोटल इनकम जो है ना आपकी टोटल इनकम को, क्योंकि पॉपुलेशन वाला फैक्टर पूरा खेल बदल देता है, तो इस टोटल इनकम को क्या कर दो, अगर आप पॉपुलेशन से डिवाइड कर दोगे तो आपको यह पता चल जाएगा कि हर एक इंडिविजुअल कितना कमा रहा है, ठीक है। जैसे फॉर केस क्या था, फॉर फॉर एग्जांपल वही वाला केस वापस लेते हैं, ए और बी वाला, ठीक है। ए और बी वाला कि यहाँ चार लोग थे, यहाँ बी में हमने क्या देख लिया, यहाँ बी में हमने देख लिया नौ लोग थे, ठीक है, नौ लोग थे, और ये चार लोग मिलके कितना कमा रहे थे, चार हजार कमा रहे थे, ठीक है। और यहाँ पे नौ लोग मिलके कितना कमा रहे थे, चार हजार पांच सौ कमा रहे थे। तो अब अगर हम इसको क्या करते हैं, ये तो हमारा टोटल इनकम था, ठीक है, ये हमारा टोटल इनकम था। अब इस टोटल इनकम को अगर आप टोटल पॉपुलेशन से, ठीक है, टोटल इनकम को टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर देते हो तो चार हजार डिवाइडेड बाय चार हो जाएगा, इधर नौ हजार पांच सौ डिवाइडेड बाय नौ हो जाएगा। तब आपको क्या मिलेगा, हजार रुपए, हजार रुपए जो मिलेगा ये एवरेज इनकम मिल जाएगा कि ऑन एन एवरेज, ठीक है, ऑन एन एवरेज क्या है, हर एक इंडिविजुअल कंट्री ए में चार हजार हजार रुपए कमा रहा है, और कंट्री बी में आप देखोगे तो कंट्री बी में आपको क्या डेटा मिल जाएगा कि ऑन एन एवरेज हर एक इंडिविजुअल पांच सौ रुपए कमा रहा है। अब क्या बोलोगे, अब आप बोल दोगे कि हाँ ऊपर ऊपर से देखने में तो सर बी जो है अमीर कंट्री लग रहा था, लेकिन जब हम एवरेज निकालते हैं तो हमें वो जो पॉपुलेशन वाला फैक्टर जो बबल बना के दे रहा था ना वो खत्म हो जाता है, और हमें एग्जैक्टली पता चलता है कि कंट्री ए में हर एक इंडिविजुअल हजार रुपए कमा रहा था और कंट्री बी में हर एक इंडिविजुअल पांच सौ रुपए कमा रहा था। तो यहां पे आपको कहानी समझ में आई, क्या कहानी समझ में आना चाहिए कि टोटल इनकम जो है उसकी मदद से हम क्या करते हैं, कंट्री की इनकम पता लगा लेते हैं। लेकिन कंट्री की इनकम पता लग जाने से आप कंट्रीज को कंपेयर नहीं कर पाओगे। क्यों? क्योंकि टोटल इनकम का एक लिमिटेशन है। पॉपुलेशन के चलते क्या हो जाता है, पॉपुलेशन के चलते आपको ये देखने को मिलता है कि डेटा जो है वो आपको वेरी करता हुआ देखने को मिलेगा, ग्राउंड रियलिटी समझ नहीं आएगी, ठीक है। और इसके लिए क्या है, आप एवरेज इनकम ले लेते हो, लेकिन एवरेज इनकम की भी एक लिमिटेशन है, अभी आगे बताऊंगा, ठीक है। तो इसीलिए आप क्या करते हो, एवरेज का इस्तेमाल करते हो, क्योंकि कंट्री के पॉपुलेशन साइज के हिसाब से कहीं ज्यादा कहीं कम होगा ही होगा, ठीक है। तो इसीलिए आप क्या करते हो, इसीलिए आप एवरेज इनकम का इस्तेमाल करते हो। एवरेज इनकम क्या होती है, total income divided by the total population. Total income को टोटल पॉपुलेशन से जब डिवाइड कर दोगे तो आपको क्या मिल जाएगा, पर हेड इनकम मिलेगी। इसीलिए इसे क्या कहा जाता है, पर कैपिटा, ठीक है, कि पर इंडिविजुअल्स कितना कैपिटल है, उसके पास क्या आ, कितनी इनकम है, आपको क्या मिल जाता है, एग्जैक्ट डेटा मिल जाता है। और फिर आप कंपेयर कर सकते हो कि अमेरिका में एवरेज इनकम जो है तो वो क्या है, बहुत ज्यादा है, ठीक है, when compared with the India. क्यों? क्योंकि अगर ऐसे देखोगे, जैसे फॉर एग्जांपल स्विट्जरलैंड का एग्जांपल लेते हैं हम, ठीक है। स्विट्जरलैंड देश छोटा है, लेकिन छोटा देश होने के बावजूद भी क्या उसके उसके पास में बहुत पैसा है, टोटल इनकम उसकी बहुत ज्यादा है, ठीक है, टोटल इनकम बहुत ज्यादा है उसकी। लेकिन स्विट्जरलैंड की टोटल इनकम को अगर इंडिया की टोटल इनकम से कंपेयर करोगे तो इंडिया की जीडीपी ट्रिलियंस में है, ट्रिलियंस में है, तो स्विट्जरलैंड की जीडीपी छोटी ही लगेगी, किसके सामने, इंडिया के सामने। लेकिन आप देखोगे तो इंडिया में जो जीडीपी बना, मतलब मान लो इंडिया की जीडीपी जैसे 2.5 बिलियन है, ट्रिलियन है, 2.5 ट्रिलियन है, तो 2.5 ट्रिलियन को बनाने में कितने सारे 125-30 करोड़ लोग काम कर रहे हैं। स्विट्जरलैंड स्विट्जरलैंड में 125-30 करोड़ लोग काम नहीं कर रहे हैं, वहां पे कम लोग जो है वो उतनी अगर जीडीपी बना पा रहे हैं, मतलब वही कि एक काम को 10 लोग ने कर दिया, ठीक है, एक काम को 10 लोग ने एक दिन में कर दिया, और उसी काम को अगर दो लोग ने एक दिन में कर दिया, दो दिन में कर दिया तो भी बेहतरीन है ना, तो दो दिन में कर दिया अगर दो लोगों ने तो भी बेहतरीन है। तो वही वाली चीज है कि टोटल इनकम जो है वो आपको क्या कर देता है, एट टाइम्स क्या है वो पॉपुलेशन वाले फैक्टर को नेग्लेक्ट कर देता है। इसीलिए आप क्या करते हैं, कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए या फिर कंट्री की इनकम, टोटल इनकम निकाल के टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करते हो, उससे आपको एग्जैक्ट डेटा पता चलता है कि पर कैपिटा इनकम जो है वो कितनी है, और आप पर कैपिटा इनकम की मदद से कंट्रीज को कंपेयर कर सकते हैं। ये जो टॉपिक है आपका, how to compare different countries और स्टेट्स, तो पर कैपिटा इनकम की मदद से आप क्या कर सकते हो, कंपेयर कर सकते हो। अब ये पर कैपिटा इनकम के बेसिस पर अगर आप जैसे देखोगे, इनकम के बेसिस पर अगर आप देखोगे ना, तो यहां पे क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकाली जाती है वर्ल्ड बैंक के द्वारा। वर्ल्ड बैंक क्या है, तो वर्ल्ड बैंक वो बैंक है जो वर्ल्ड में सभी को लोन देता है, ठीक है। आप लोग मत पहुंच जाना कि सर खाता खुलवा लेते हैं, ठीक है। वर्ल्ड बैंक जो है तो वो क्या है, वर्ल्ड बैंक कंट्रीज को लोन आउट करता है, कंट्रीज को जैसे कह सकते हैं फाइनेंशियल एड पहुंचाता है, ठीक है। तो वर्ल्ड बैंक ये हो गया, फाइन। वर्ल्ड बैंक की बात अगर हम जैसे देखें तो वर्ल्ड बैंक एक क्वेश्चन बनता है कि वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं, ये इनकम को क्राइटेरिया लेके चलते हैं, इनकम को क्राइटेरिया लेके चलते हैं, अलग अलग कंट्रीज को क्या करते हैं और कंपेयर करते हैं, ठीक है। तो use to compare countries on the basis of income, world development report जो है उसको वर्ल्ड बैंक पब्लिश करता है। वर्ल्ड बैंक क्या करता है, इनकम का इस्तेमाल करके अलग अलग कंट्रीज को कंपेयर करता है, ठीक है, अलग अलग कंट्रीज को कंपेयर करता है। Countries with per capita income of US dollar
49,300 पर एनम। समझना, हाँ, जिन कंट्रीज में क्या होता है, इनकम जो होती है यूएस डॉलर four forty nine thousand three hundred per annum. एक चीज और भैया डिस्क्लेमर सुन लो, ये देखो, ये सीबीएसई की लेटेस्ट बुक जो है, कहां पे मिलेगी लेटेस्ट, शायद मार्केट में ना भी मिले ये, ये लेटेस्ट एडिशन शायद मार्केट में ना भी मिले, कहां मिलेगा, सीबीएसई की वेबसाइट पे मिल जाता है। तो मैं आपको एक चीज बता देता हूं, एक डिस्क्लेमर पहले ही दे देता हूं कि बच्चों को डेटा को लेकर बहुत कंफ्यूजन होता है, खास करके इकोनॉमिक्स में, ज्योग्राफी में जो डेटा लिखा रहता है। हिस्ट्री Civics का तो चलो फिर भी फिक्स रहता है थोड़ा सा, लेकिन इकोनॉमिक्स और ज्योग्राफी का डेटा जो वेरी करता रहता है। तो उसमें क्या है, उसमें सिविल वॉर नहीं मचाना है, उसमें सिंपल सी चीज ये है कि सीबीएसई की जो वेबसाइट रहती है उसमें लेटेस्ट डेटा मिल जाता है। जैसे आज मैं वीडियो बना रहा हूं तो आज के हिसाब से लेटेस्ट बनाऊंगा, आज से एक साल पहले जो बनाया था तो उसमें 2017 का डेटा था, क्योंकि जब सीबीएसई की बुक ही वही अपडेटेड थी। तो अब जैसे अगर आप देखोगे तो इसमें 49,300 पर एनम अबव इन 2019 दिया है, 2017 के डेटा में डेटा अलग होगा, ठीक है, वो चीज ध्यान रखना, वो मैं आपको अपडेट करते चलूंगा। और तो जैसे अगर हम बात करें, world development report world bank के द्वारा पब्लिश की जाती है। इनकम की मदद से इनकम को बेसिस मानकर अलग-अलग कंट्रीज को कंपेयर किया जाता है वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में, ठीक है। अब वो कंपैरिजन में क्या किया जाता है, तो वो लोग क्या करते हैं, वो लोग जैसे आप देखोगे तो ये बेंचमार्क तय कर देते हैं कि स्केल बना देते हैं। फॉर एग्जांपल जैसे एक स्केल बना दी, ठीक है, एक स्केल बना दी, क्या स्केल बनाई कि 49300 यूएस डॉलर, यूएस डॉलर ही क्यों लेना है, तो यूएस डॉलर को इसलिए लिया जाता है क्योंकि यूएस डॉलर को एक मजबूत करेंसी माना जाता है वर्ल्ड वाइड। जैसे अगर आप देखोगे ना, इंडियन रुपीज ही ले लेते सर, ठीक है, बुरा लग गया ना हमें, लेकिन क्या है, लेकिन यूएस डॉलर जो है तो वर्ल्ड वाइड जैसे फॉरेन ट्रेड जो होता है तो लोग बोलते हैं कि तुम्हारा रुपी आज गिर गया, कल मजबूत हो गया, क्या भरोसा। तो एक ऐसी करेंसी ली जाए जो स्ट्रांग हो। करेंसी कब स्ट्रांग होगी, जब कंट्री स्ट्रांग होगा। तो यूएस डॉलर को क्या माना जाता है, एक स्टेबल, एक स्ट्रांग करेंसी माना जाता है। इसके लिए यूएस डॉलर में डेटा दिया गया है, ठीक है। तो four, uh, forty nine thousand three hundred US dollar per annum, अगर किसी कंट्री में पर कैपिटा इनकम इस फिगर से ज्यादा है तो वो सारे कंट्रीज क्या कहलाएंगे, पैसा ही पैसा होगा बाबू भैया, मतलब वो रिच कंट्रीज कहलाएंगे, ठीक है। तो countries with, uh, per capita income of US dollar 49,300 per annum and above in 2019 के हिसाब से, 2022 में हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, ये डेटा और बढ़ गया होगा, तो 2019 के हिसाब से ये कंट्रीज क्या कहलाएंगी, रिच कंट्रीज कहलाएंगी, ठीक है। वैसे ही those with the per capita income of 2500, ठीक है, 2500 यूएस डॉलर पर एनम, ठीक है, ये सारे देश जो लहराएंगे तो ये, ये देश क्या कहलाएंगे, मतलब जिन भी देश में पर कैपिटा इनकम 2500 यूएस डॉलर से कम होगी तो वो सारे के सारे 2500 डॉलर या उससे कम होगी, वो सारे के सारे देश क्या कहलाएंगे, लो इनकम कंट्रीज, मैं गरीब हूं टाइप से, ठीक है, लो इनकम कंट्रीज कहलाएंगे वो। अब बोलोगे सर हम जो बीच में आएंगे उनका क्या, ठीक है, मान लो, अगर मान लो किसी ने क्या किया, 25,000 यूएस डॉलर पर, पर, कह सकते हैं एनएम कमा रहा है, किसी की पर कैपिटा इनकम इतनी है किसी देश में इंडिविजुअल्स की, तो वो क्या बोलेंगे ना सर हम तो रिच में आ रहे हैं ना तो पुअर में आ रहे हैं। तो तब क्या होता है, जैसे इंडिया, इंडिया की स्थिति वैसी है, तो क्या India comes in the category of लो मिडिल इनकम कंट्रीज, ठीक है। लो मिडिल मतलब हम हाई मिडिल में भी नहीं है, हम किसमें, लो मिडिल में है कि हम इस एरिया में आते हैं, ठीक है। ऐसे भी दो एरिया बना दो तो क्या होता है कि because it's per capita income in 2019, ठीक है, 2019 was, if I am not wrong, हाँ 2019 was 6700 per annum, 6700 per annum मतलब हम 2500 से नीचे भी नहीं गए लेकिन 49300 से ऊपर भी नहीं गए, बीच में है। तो हम किस कैटेगरी में आ जाएंगे? लो मिडिल इनकम कंट्रीज की कैटेगरी में आ जाएंगे, लो मिडिल इनकम की कैटेगरी में आ जाएंगे। The rich countries excluding countries of Middle East and certain other small countries are generally called developed, ठीक है, कॉल्ड डेवलप्ड कंट्रीज, ठीक है। तो क्या हो रहा है कि रिच कंट्रीज जो है, अब वही वाली बात है ना, यहां पे जो हमने सीखा था, क्या यहां पे हमने क्या देखा था कि कुछ कंट्रीज जो है, कुछ कंट्रीज को आप क्या कहते हैं, डेवलप्ड कहते हैं, कुछ कंट्रीज को अंडर डेवलप्ड कहते हैं। तो आपने इनकम के बेसिस पे क्या किया, कंट्रीज को कंपेयर करा, टोटल इनकम क्या होता है, एवरेज इनकम क्या होता है, पर कैपिटा इनकम क्या होता है, हाउ कंट्रीज आर कंपेयर्ड, तो countries are compared on the basis of income, total income को डिवाइड करते हैं टोटल पॉपुलेशन से, जब आपको पर कैपिटा इनकम मिलता है। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में उसी पर कैपिटा इनकम के हिसाब से अलग-अलग तरह से क्या किया जाता है, अलग-अलग तरह से आपको क्या देखने को मिलता है, कैटेगरीज में डाल दिया जाता है कि कुछ रिच कंट्रीज होती है, कुछ लो इनकम कंट्रीज होती है, ठीक है। और अब अगर जैसे हम देखें तो जितनी भी रिच कंट्रीज होती है, rich countries excluding Middle East, ठीक है, मिडिल ईस्ट को एक्सक्लूड कर दिया, certain Middle East and certain other small countries are generally called the developed countries. तो जिन कंट्रीज में पैसा ज्यादा होगा उन्हें डेवलप्ड कंट्रीज कहा जाता है। अभी आपके मन में एक सवाल कौंध रहा होगा कि मिडिल ईस्ट को क्यों छोड़ दिया, उसका जवाब देने से पहले मेरे मन में कुछ कौंध रहा है, ठीक है, क्या कि Middle East be like this, गजब बेइज्जती है। मिडिल ईस्ट को ऐसा लगता होगा हमने भी तो पैसा कमाया लेकिन हमें, हम भी तो रिच कंट्रीज की कैटेगरी में आ रहे हैं, फिर हमें डेवलप्ड क्यों नहीं कह रहे हैं। अब इसका, इस सवाल का जवाब आपको खुद सोचना है दो मिनट के लिए। क्या होता है ना कि डेवलपमेंट में आप सिर्फ इनकम को कंसीडर नहीं करोगे, income is considered as one of the most important, one of the most important, it is not the most important, ठीक है। तो आप क्या है, मिडिल ईस्ट की बेइज्जती है यहां पे इसलिए क्योंकि वहां पे पैसा जरूर हो जाएगा लेकिन वहां पे क्या है, फ्रीडम नहीं है, इक्वालिटी नहीं है मैन और वुमेन में। तो इसके चलते क्या है कि वो सारी कंट्रीज जिनका पर कैपिटा इनकम 49,300 से ऊपर है उन्हें रिच कंट्रीज को डेवलप्ड कंट्रीज कह दोगे, लेकिन मिडिल ईस्ट और कुछ और स्मॉल कंट्रीज जहां पे पैसा जरूर है लेकिन दूसरे फैक्टर्स जो हैं, जो भी हम आगे पढ़ेंगे, फैक्टर्स अदर देन इनकम, ठीक है, जैसे इनकम एंड अदर गोल्स की हमने बात करी थी ना, तो उसी कंटेक्स्ट में चीजें समझाई जाएगी, ठीक है। तो वहां हमें समझ में आता है कि मिडिल ईस्ट और कुछ दूसरे स्मॉल कंट्रीज में आपको दूसरे फैक्टर्स फेवरेबल नहीं देखने को मिलते हैं। चलो यहां तक सबको समझ में आ गया तो एक बार मुस्कुरा लो और सांस ले लो, क्योंकि हमारा एक थ्रेड कंप्लीट हो गया। हमने देखा कि डेवलपमेंट क्या है, अलग-अलग इंसान के लिए अलग-अलग हो सकता है। कंट्री की बात करें क्योंकि इंसानों से कंट्री बनता है तो हर कंट्री के लिए भी अलग हो सकता है, लेकिन आप फिर कंट्रीज को कंपेयर कैसे करोगे? तो कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए हमने क्या एक कॉमन बेंचमार्क जो निकाल लिया, income. Income is considered as one of the most important, one of the most important. अब वो ये कंट्री की इनकम कैसे पता चलेगी, काम पे तो जाती नहीं, सैलरी स्लिप तो दिखाएगी नहीं कंट्री, तो टोटल इंडिविजुअल्स, लेकिन अब वो टोटल इंडिविजुअल्स भी कहीं भर के हैं पाई के 25 और कहीं क्या है कम है, फिर कैसे तय करोगे? तो फिर तय करने के लिए आपने क्या क्राइटेरिया निकाला कि आप पर कैपिटा इनकम निकाल लो और उस हिसाब से हमने सारी चीजें पढ़ ली है। मतलब पर कैपिटा इनकम को क्या कहा जाता है, एवरेज इनकम कहा जाता है। लेकिन ये जो एवरेज इनकम है ना, ये एवरेज इनकम की एक लिमिटेशन होती है। एवरेज इनकम की लिमिटेशन क्या होती है वो समझाता हूं मैं आपको। देखो तो लिमिटेशन ऑफ एवरेज इनकम की अगर हम बात करें तो averages are useful for comparison but they hide disparities. अब यहां पे मुझे आती है कहानी ध्यान, और वो कहानी मैं आप सभी लोगों के साथ में साझा करूंगा। सुनना, दो मिनट की कहानी है कि एवरेज के साथ दिक्कत क्या है। एक नदी थी, बोलो हाँ ठीक है, जैसे आपने कभी आपके दादी नानी ने आपको कहानी सुनाई होगी तो जैसे हूं करने को बोलते थे ना, वैसे हूं करते चलना उधर से। क्या है, क्या जैसे आप यहां देखोगे एक नदी थी, उस नदी में मगर था कि नहीं था वो अलग कहानी है, ठीक है। एक नदी थी, मगर मगर जैसा तो लग नहीं रहा है लेकिन ठीक है। तो एक नदी थी, अब उस नदी में क्या है, पानी बह रहा था। बोलोगे वाह वाह सर, नदी में पानी ही बहेगा ना, लेकिन आगे की कहानी तो सुनो। अब पानी की डेप्थ कितनी थी इसका कोई आइडिया नहीं था, ठीक है, इसका कोई आइडिया नहीं था। इधर एक परिवार था, ठीक है, पापा थे, ठीक है, पापा थे, मम्मी थी, ठीक है, मम्मी के गोल चोटी वाले बाल, ठीक है, और क्या था, उनके दो बच्चे थे, ठीक है, बड़े भैया थे और एक छोटू भैया थे, ठीक है। तो इस तरह से एक चार लोगों का परिवार था। अब ये चार लोगों का परिवार जो था ना, इस चार लोगों के परिवार को क्या करना था, नदी के उस पार जाना था, ठीक है, नदी के उस पार जाना था। तो अब क्या होता है, उन्होंने सोचा कि नदी की गहराई कितनी हमें ये तो पता नहीं है, हमें ये पता नहीं है, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि पहले अपन गहराई पता करते हैं। तो उन्होंने नदी की गहराई देखी जाके, ठीक है, एक लकड़ी डाली होगी तो उससे उन्हें नदी की गहराई पता लग गई कि नदी की गहराई कितनी है। नदी की गहराई है पांच फीट, नदी की गहराई है मान लो पांच फीट, पांच फीट है। अब उन्होंने बोला कि अपनी हाइट कितनी है, तो उन्होंने बोला अपन तो कहीं डूब ना जाए, तो उन्होंने बोला कि अपनी हाइट कितनी भी अपन तो एवरेज निकाल लेते हैं, एवरेज निकाल लो, ये भी अच्छी बात है। तो उन्होंने अपनी हाइट का एवरेज निकाला, तो पापा कितने फीट के थे, छह फीट के थे, मम्मी कितनी फीट की थी, मम्मी थी छह फीट की, फाइन। अब जो बड़े वाले भैया थे तो वो भी छह फीट के थे, फाइन। अब फिर जो छोटा वाला भैया था उनका, तो छोटा वाला भैया जो था वो कितने फीट का था, वो कितना हो गया, छह छह बारह, बारह छह अठारह, छोटा वाला भैया जो था दो फीट का था, छोटा वाला भैया दो फीट का था, छोटा सा था ना। तो अब क्या होता, उन्होंने एवरेज निकाला तो ये कितना हो गया, सिक्स एटीन ट्वेंटी, तो अब ये ट्वेंटी हो गया, ट्वेंटी को उन्होंने चार से डिवाइड कर दिया, तो चार से डिवाइड करने पे ट्वेंटी कितना आ गया, फाइव फीट्स आ गया, ठीक है, फाइव फीट्स आ गया। तो उन्होंने ये बोला कि यार हम कोई भी नहीं डूबेंगे, क्यों, क्योंकि नदी की एवरेज हाइट कितनी है, पांच फीट है, मतलब नदी का जो पानी का डेप्थ है वो पांच फीट है, और हमारी भी एवरेज हाइट कितनी निकल रही है, twenty divided by four, five feets निकल रही है, ठीक है। तो हम क्या कर जाएंगे, आसानी से पार कर जाएंगे। पापा निकल गए, मम्मी निकल गए, बड़े वाले भैया निकल गए, छोटा वाला भैया जो था ना वो डूब गया। तो एवरेज के साथ दिक्कत क्या होती है, कहानी कैसी लगी बताना कमेंट सेक्शन में। एवरेज के साथ दिक्कत बाबू यही होती है, क्या दिक्कत होती है कि averages are good for comparison. अब आपने बोल दिया वाह पांच फीट पांच फीट जीत जाएंगे, लेकिन वो डिस्पैरिटी जो होती है ना, डिस्पैरिटी मतलब क्या है, जो अनइवननेस रहती है, जो ग्राउंड रियलिटीज रहती है। एवरेज आउट में आप क्या बोलते हो कि ऑन एन एवरेज हमें हम दस रुपए कमाते हैं दिन के, लेकिन वो एवरेज है, हो सकता है किसी दिन आप छह भी कमा रहे हो, हो सकता है किसी दिन आप पंद्रह भी कमा रहे हो, लेकिन आप उसको एवरेज आउट कर देते हैं तो दस ही माना जाता है, लेकिन जिस दिन छह कमाओगे उस दिन तो कम लगेगा, ठीक है। तो एवरेज वही करता है, एवरेज क्या कर देता है, एवरेज कंपैरिजन के लिए तो अच्छा रहता है। आपने क्या बोल दिया कि किसी कंट्री में पॉपुलेशन ज्यादा होगी तो वहां की पॉपुलेशन बहुत ज्यादा है तो उस कारण टोटल इनकम ज्यादा दिखेगी, तो हम इसके लिए एवरेज निकाल देते हैं। एवरेज निकाल दिया आपने, लेकिन एवरेज से क्या होगा, आपकी वो तो समस्या खत्म हो गई कि कोई कंट्री बड़ी है कोई कंट्री छोटी है पॉपुलेशन वाइज। लेकिन आप अगर बोल रहे हो ऑन एन एवरेज यूएसए में, जैसे हमने कंट्री ए और कंट्री बी का एग्जाम्पल पढ़ा था, तो आप बोल रहे हो कि ऑन एन एवरेज यहां पे सब हजार रुपए कमा रहे हैं, तो ऐसा रामराज्य थोड़ी ना है कि सभी हजार रुपए कमाएंगे, कोई चार हजार भी कमा रहा होगा और कोई दो सौ भी कमा रहा होगा, लेकिन टोटल इनकम में तो चार हजार और दो सौ को जोड़ के चार हजार दो सौ हो जाएगा। और उसको आप दो अगर लोग थे मान लो, तो दो लोगों से जब डिवाइड करोगे तो वो कितना दिखेगा आपको कि दो हजार एक सौ रुपए सब कमा रहे हैं। लेकिन ग्राउंड रियलिटी जो थी वो अलग थी, डिस्पैरिटीज को एवरेजेस ने छुपा दिया। समझ में आई मेरी बात? तो अब जो आप सीखे एवरेज की समस्या को, एवरेज की लिमिटेशन को, वही चीज आपको यहां पे बताया गया कि averages are useful for comparison but they hide disparities, वो डिस्पैरिटीज को छुपा देते हैं। It does not tell how the income is distributed among the people, ठीक है। वो एवरेजेस कभी भी आपको ये नहीं बताते कि लोगों के बीच में इनकम किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। ये चीज मैं आपको समझाता हूं, देखो, ठीक है, ये चेयर वाले एग्जांपल से। मतलब क्या है कि यहां पे आप जैसे देखोगे तो यहां अगर आप एवरेज निकालोगे कि एक दो तीन चार चेयर है, एक दो तीन चार पांच लोग हैं, तो चार चेयर में पांच लोग बैठे हुए हैं, तो सबको लगभग बराबर बराबर देखने को मिल रहा है। लेकिन इस केस में आप जैसे देखोगे तो यहां भी क्या है, यहां भी एक दो तीन चार पांच छह चेयर है और लोग वहां पे भी चार है, लेकिन यहां जब आप एवरेज निकालोगे तो एवरेज में तो सबको बराबर बराबर ही जाएगी, लेकिन रियलिटी क्या है कि एक भाई साहब ये, ये क्या है, एक भाई साहब के पास में चार चेयर है, मतलब ही इज रिच, ठीक है, he is rich, these people are poor, ठीक है, दो चेयर पे चार लोग हैं, ठीक है। लेकिन क्या होगा जब एवरेज निकालोगे तो जैसे इनका सबका बराबर आएगा वैसे इनका सबका भी बराबर आएगा। एवरेज में ऐसा लगता है ऊपर से सब चंगा सी, लेकिन सब ठीक ठाक नहीं है ना। इसको अगर हम डेटा के हिसाब से बात करें, डेटा के हिसाब से अगर बात करें देखो तो ये सिंपल सी चीज है, आपकी बुक में आता है ये क्वेश्चन, मतलब कभी-कभी ऐसा आ जाता है how do we compare different countries, ठीक है, तो we compare different countries on the basis of average income. What is the limitation of average income? तो लिमिटेशन एवरेज इनकम का ये है क्या कि ये डिस्पैरिटीज को हाइड कर देता है, ठीक है। ये क्या कर देता है, ये आपको टोटल इनकम एवरेज इनकम तो बता देता है, लेकिन ये नहीं बताता एवरेज इनकम की इनकम किस तरह से डिस्ट्रीब्यूटेड है। फॉर एग्जाम्पल क्या है कि एक कंट्री है, कंट्री ए, कंट्री ए में क्या हो रहा है, कंट्री ए में अंकल वन, ठीक है, uncle two, uncle three, uncle four, uncle five, fine. और कंट्री बी जो है, कंट्री बी में भी ऐसा ही है, uncle one, uncle two, uncle three, uncle four, uncle five, ठीक है। अब क्या होगा, यहां पे सब जगह बराबर बराबर है, लेकिन अब जब आप इसको क्या करोगे, इसको जब आप इनकम के बेसिस पे देखोगे तो यहां पे अंकल वन ट्वेंटी कमा रहे, ट्वेंटी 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 ट्वेंटी, ठीक है। अब यहां पे टोटल कितना हो गया, हंड्रेड, टोटल इनकम आपकी हो गई, टोटल इनकम हंड्रेड। एवरेज इनकम कैसे निकालोगे, total income divided by total population, कितना आ गया, ठीक है। मैं कभी-कभी जब इतनी कह सकते हो ना, इतने फ्लो में मैथ्स के सम सॉल्व करवा देता हूं तो I feel proud कि बहुत बढ़िया है, ठीक है, लेकिन वो याद ही हो गया अब, और इसलिए नंबर मैं आसान लेता हूं, ठीक है, मैथ्स इज अ फियर। तो अगली चीज क्या है, अब अगली चीज देखोगे 100 डिवाइडेड बाय 5, तो 100 डिवाइडेड बाय 5 यहाँ पे क्या गया 20, क्या आ गया आपका, ये एवरेज इनकम 20 आ गया, पर कैपिटा इनकम 20 आ गया, which is very similar to the actual condition. Ram राज्य है ये, ठीक है, यहाँ पे क्या सब कुछ बराबर दिख रहा है, तो ये सब कुछ बहुत अच्छा लग रहा है, ये आइडियल सिचुएशन हो गई, स्वर्ग लोक पहुंच गए। लेकिन ऐसे ऐसी दुनिया थोड़ी ना होती है, जैसा हम पढ़ते हैं सुनते हैं वैसा नहीं होता है। जब आप मझधार में कूदोगे ना तब आपको समझ में आएगा दुनिया कैसी होती है, ठीक है। तो यहाँ जैसे अगर आओगे तो यहाँ क्या है, यहाँ पे रियलिटी ऐसी है कि अंकल वन जो है, अंकल वन बीस रुपए कमा रहे हैं, अंकल टू जो है तीस रुपए कमा रहे हैं, अंकल आ, नहीं नहीं बीस तीस भी नहीं, अंकल वन जो है दो रुपए कमा रहे हैं, अंकल टू जो है तीन रुपए कमा रहे हैं, अंकल थ्री जो है पांच रुपए कमा रहे हैं, ठीक है, और अंकल फोर जो है वो ट्वेंटी रुपीज कमा रहे हैं। अब कितना हो गया ये, तीन दो पांच, पांच दस, दस और बीस तीस, पचास सत्तर, ठीक है। और अंकल फाइव जो है, ठीक है, he is the Ambani of this country, तो यहां पे आप देखोगे ये सत्तर रुपए कमा रहे हैं। अब आप यहां पे भी जब क्या करोगे, यहां पे भी जब आप टोटल इनकम निकालोगे तो टोटल इनकम कितनी निकलना है, हंड्रेड ही निकलना है, ठीक है। पॉपुलेशन से डिवाइड कर दोगे तो आपको पर कैपिटा इनकम भी मिल जाएगी। पर कैपिटा इनकम कितनी आ रही है, पर कैपिटा इनकम यहां भी ट्वेंटी आ रही है। लेकिन ग्राउंड रियलिटी क्या है, ग्राउंड रियलिटी कुछ अलग है। इसे जब इसे पता लगेगा कि गवर्नमेंट के रिकॉर्ड में ये बीस रुपए कमा रहा है तो रोने लगेगा, बोलेगा कमा तो दो ही रहा हूं, दस गुना ज्यादा इनकम लिख दी मेरी, ठीक है। तो उस तरह से क्या होता है, ये एक लिमिटेशन है। ये एक एग्जांपल से मैंने आपको समझाया, बाकी आपको ध्यान रखना है कि लिमिटेशन ऑफ एवरेज इनकम क्या है। लिमिटेशन ऑफ एवरेज इनकम ये है कि कंपैरिजन के लिए तो अच्छा है, लेकिन वो ग्राउंड रियलिटी जो है, डिस्पैरिटी जो है, उसे छुपा देता है। समझ में आ गया बहुत अच्छी तरह से। चलो अब देखो क्या है, अब टॉपिक चेंज होता है। टॉपिक चेंज होने से पहले एक बार सारी चीजें मैं समेट देता हूं। हमने डेवलपमेंट को बहुत बेसिक इंडिविजुअल से समझना चालू किया था, एटमिस्टिक व्यू से उठाया था कि इंडिविजुअल्स जो है सोसाइटी में हर इंडिविजुअल के लिए डेवलपमेंट का आइडिया वेरी करता है। बहुत बढ़िया सर, ठीक है, डेवलपमेंट का आइडिया वेरी कर सकता है। जो मेरे लिए डेवलपमेंट होगा वो आपके लिए शायद ना हो, कंफ्लिक्टिंग भी हो सकता है। इसीलिए नेशनल डेवलपमेंट की जब बात आती है तो हमारे सिर पकड़ना पड़ता है हमें, क्यों? क्योंकि मल्टीपल इश्यूज को समझना पड़ता है, ठीक है। और जब डेवलपमेंट की बात करते हो तो डेवलपमेंट सिर्फ इनकम तक सीमित नहीं होता है, वो आप समझते हो कि इनकम के अलावा भी दूसरे गोल्स होते हैं जिस कारण से इंसान अपना डेवलपमेंट महसूस करता है या फिर डेवलपमेंट को दूसरे एस्पेक्ट से देखता है, ठीक है। अब वो इनकम के अलावा क्या हो सकते हैं, वो नॉन मटेरियलिस्टिक थिंग्स जैसे फ्रीडम, इक्वालिटी, जस्टिस, ये सारी चीजें हो सकती है, नॉन डिस्क्रिमिनेशन भी हो सकता है, ठीक है। अब क्या होता है कि ये सारी चीज देख लिया आपने इंडिविजुअल लेवल पे, अब आपने फिर क्या देखा कि हाँ सर वो सब कुछ समझ में आ गया डेवलपमेंट की एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग। अब लेकिन सवाल ये है कि जब सबके लिए डेवलपमेंट का आइडिया वेरी करता है तो आप कंट्रीज को कैसे कंपेयर करोगे? तो आपने कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए आपने income, per capita income, average income, total income, limitation, world development report, ये सारी चीजें पढ़ ली है। अब लेकिन बात वही आ रही है क्या कि आपने मिडिल ईस्ट को जैसे छोड़ दिया था ना कि पैसा जरूर कमा लेगा लेकिन उसे डेवलप नहीं कहा जाएगा। क्यों? क्योंकि इनकम के अलावा भी दूसरे फैक्टर्स होते हैं। तो अब आपके सामने जो टॉपिक आता है वो आता है इनकम एंड अदर क्राइटेरियाज। जैसे इंडिविजुअल्स के लिए आपने इनकम एंड अदर गोल्स को पढ़ा था, वैसे ही कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, स्टेट्स को कंपेयर करने के लिए
इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरियाज भी होते हैं, इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरियाज भी होते हैं। तो दूसरे क्राइटेरियाज इनकम के अलावा क्या होते हैं वो हम इस टॉपिक में समझेंगे, ठीक है, इस टॉपिक में समझेंगे। तो we found that people not only think of better income but also have goals such as security, respect for others, equal treatment plus freedom, ठीक है, एक्सेट्रा इन माइंड। तो जैसे हमने वहां पे समझा था ना कि लोग सिर्फ इनकम को कंसीडर नहीं करते हैं, दूसरे एस्पेक्ट्स को भी इक्वली इंपॉर्टेंट कंसीडर करते हैं, ठीक है। And the same applies for nation also. तो वैसे ही इंडिविजुअल से देश बने हैं ना, तो the same applies for the nation also कि नेशन के लिए भी क्या होगा, ये दूसरे इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया को भूल जाओगे क्या जब कंपेयर करोगे? नहीं। फॉर एग्जाम्पल भूटान में चाहे लोगों के पास उतना पैसा ना हो, लेकिन भूटान के लोग क्या बोलते हैं कि we are developed, why? Because we are happy. उन्होंने अपना डेवलपमेंट किस चीज से जोड़ा है? हैप्पीनेस से जोड़ा है। पाकिस्तान में चाहे टमाटर, ठीक है, टमाटर ऐसे उन्होंने संदूक में, वो संदूक बोल रहा हूं, तिजोरी में सजो के रखे हो, महंगे हैं टमाटर, लेकिन फिर भी वो क्या बोलेंगे, हम डेवलप्ड है। क्यों? क्योंकि उन्हें ऐसा लगता है कि हमारे चार लोग तारों के नीचे से कश्मीर में घुस गए थे तो हम डेवलप हो गए। समझ में आ रहा है? तो वही है कि आप सिर्फ क्या है, डेवलपमेंट का नोशन जब वेरी करता है, डेवलपमेंट सिर्फ इनकम नहीं होती है। तो same is the case for nations also. Nations भी अपने अपने डेवलपमेंट को अलग अलग एस्पेक्ट से देख सकते हैं, लेकिन अब वही नहीं, तारों के नीचे से घुसना थोड़ी ना मानोगे आप डेवलपमेंट। तो इनकम के अलावा और जो इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट्स हो सकते हैं जिन्हें यूज किया जा सकता है कंपैरिजन के लिए, वो दूसरे एस्पेक्ट क्या हो सकते हैं उन पे थोड़ा एक नजर दौड़ाएंगे। उसके पहले एक एक्सरसाइज करते हैं, चलो ठीक है, रेडी एक्सरसाइज। तो एक्सरसाइज यहां पे हमारी ऐसी है, देखो कि आप यहां देखो क्या है, पर कैपिटा इनकम बताया गया है ऑफ सेलेक्टेड स्टेट्स। कंट्रीज को नहीं उठाया हमने, हमने स्टेट्स को उठाया। कौन कौन से स्टेट्स है हमारे पास में? हरियाणा है, केरला है, बिहार है, ठीक है। 2017-18 के हिसाब से अगर आप पर कैपिटा इनकम देखोगे तो हरियाणा का हर एक इंडिविजुअल 2,03,340 रुपए कमाता है साल भर में, एवरेज है, हर इंसान एवरेज लिया है। हाँ, फिर क्या होता है, केरला की बात करें तो केरला में एक लाख चौरासी हजार, one lakh eighty four thousand rupees average income निकलती है। बिहार में वो एवरेज इनकम और कम हो जाती है, thirty eight thousand six hundred thirty one rupees per annum annually बताया जा रहा है, ठीक है। और मैं नहीं बता रहा हूं, ये इकोनॉमिक सर्वे ऑफ 2019-20 बता रहा है, 2019-20 बता रहा है, ठीक है। 2019-20 का इकोनॉमिक सर्वे में 2017-18 का डेटा दिया गया है। समझ में आया ये कहानी? अब इसे एनालाइज करो, इस हिसाब से एनालाइज करें तो फर्स्ट पोजीशन पे कौन आना चाहिए? हरियाणा। क्यों सर? खूब पैसा है वहां पे, 2,03,000 रुपए दिख रहा है एवरेज इनकम। सेकंड नंबर पे केरला आना चाहिए, थर्ड नंबर पे बिहार आना चाहिए। लेकिन जब हम देखते हैं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, इन तीनों में से आपको कौन सा स्टेट ज्यादा डेवलप लगता है? आपको तो कुछ भी नहीं पता ना, आप तो इनकम देख भी रहे हो ना, उसके बावजूद भी आप क्या बोलोगे सर केरला ज्यादा डेवलप लगता है हमें। तो क्यों केरला ज्यादा डेवलप लगता है? क्योंकि चाहे केरला में हरियाणा से पैसा कम हो, लेकिन केरला में लिटरेसी है, केरला में लोग एडुकेटेड हैं, केरला में हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा है, उसी के साथ साथ पैसे चाहे दो कम हो, लेकिन दूसरे एस्पेक्ट्स पे भी केरला जो है वो सेटिस्फैक्टरली परफॉर्म कर रहा है। समझ में आई मेरी बात? अब वही चीज यहां पे बताई गई है। देखो ये जो लेक्चर है ना, आप लेक्चर देख रहे हो, मुस्कुरा रहे हो, मुझे पता है आपको सारी चीजें समझ में आ रही है, लेकिन एक बात ध्यान रखना मेरे बाबू, क्या कि लेक्चर देखते देखते आपको यह समझते चलना होगा कि किस तरह से क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। और खैर मैं उस चीज में बिल्कुल बेफिक्र हूं क्योंकि आपने कॉन्सेप्ट पकड़ लिया है ना, तो क्वेश्चन कहीं से भी आ जाए बनेगा आपसे, ठीक है। तो जैसे अगर हम बात करें तो अब जैसे ये दूसरा टेबल जो दिया गया, ठीक है, इस टेबल में इनकम बताइए, दूसरे टेबल में क्या बताया गया है, some comparative data on Haryana, Kerala and Bihar. कुछ कंपैरेटिव डाटा ऐसा दिया है कि आपको यहाँ पे इन्फेंट मॉर्टेलिटी के, के बारे में बताया गया है, लिटरेसी रेट के बारे में बताया गया है, नेट अटेंडेंस रेशियो के बारे में बताया गया है। ये तीन चीजों को और एक्सप्लेन किया गया है। हाँ, अब ये जो तीन चीजें हैं ना, मैं आपको एक क्या बोलते हैं, एक बहुत क्या बोलते हैं ना कि बहुत महँगी एडवाइस दे रहा हूं आपको, ठीक है, संभालना इस एडवाइस को। इकोनॉमिक्स हो गया, ज्योग्राफी हो गया, दोनों की चैप्टर वन चैप्टर वन जो है ना, इनमें कुछ कुछ डेफिनेशंस वाले पार्ट ऐसे हैं कि जहां से फॉर श्योर एक नंबर का क्वेश्चन आपकी स्कूल में पीरियोडिक टेस्ट में आना था, क्योंकि इनिशियल पीरियोडिक टेस्ट में शुरुआत शुरुआत के चैप्टर आते हैं और उन शुरुआत शुरुआत के चैप्टर में जो छोटे question short answer type question पूछे जाएंगे उनमें यहां से उठा के क्वेश्चन दिए जाएंगे। तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट क्या होता है, लिटरेसी रेट क्या होता है, नेट अटेंडेंस रेशियो क्या होता है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स क्या होता है, ठीक है, ये सारी चीजें आगे और दो तीन डेफिनेशन और है, दो तीन डेफिनेशन और है। तो बुक लेकर बैठे हो ना, बुक में यहाँ स्टार बना लो, ठीक है, डबल स्टार बना लो, ट्रिपल स्टार बना लो कि ये इंपॉर्टेंट हो गया। तो इस तरह से क्या है कि एक आपको आइडिया लगता है कि क्वेश्चन कैसे आ सकते हैं। अब मैं इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट पहले मैं समझा देता हूं, फिर हम डेटा को कंपेयर करेंगे। हाँ, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट, इन्फेंट मतलब क्या है, नन्ना मुन्ना, ठीक है। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट मतलब क्या है कि जितने भी नन्हे मुन्ने जन्म ले रहे हैं, कितने thousand live children born in a particular year, ठीक है, हजार बच्चे जो हैं, हजार बच्चों का आप एक ग्रुप ले रहे हैं, ठीक है, हजार बच्चों का एक सैंपल ले रहे हैं कि out of the thousand live children born. अब लाइव ऐसे टेलीकास्ट हो रहा था क्या, लाइव मतलब जो जिंदा पैदा हुए हैं, जिंदा पैदा हुए मतलब कि मां की कोख से जो जिंदा निकले हैं, जिनकी मृत्यु पहले नहीं हो गई थी, ठीक है। तो thousand live children born in a particular year. अब इन थाउजेंड लाइव चिल्ड्रन का जो सैंपल है, इसमें से इसमें से the number of children that die before the completion of one year, ठीक है। तो क्या होगा, जैसे आपको पता लगा कि थाउजेंड का आपने सैंपल लिया था, थाउजेंड में से क्या है पचास बच्चों की अगर डेथ हो गई तो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कितना हो जाएगा, फिफ्टी हो जाएगा। इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट फिफ्टी हो जाएगा। डेफिनेशन में अगर देखें हम तो क्या है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट और IMR indicates the number of children that die before the age of one year, ठीक है, एक साल पूरा होने से पहले मर जाते हैं कितने बच्चों में से, as a proportion of thousand live children born in that particular year, ठीक है, एक पर्टिकुलर ईयर में थाउजेंड लाइव चिल्ड्रन जो जन्म लेते हैं उनमें से कितने लोग जो है, कितने बच्चे जो है, लोग कहां से आ गए, ठीक है, कितने बच्चे जो है अपना एक साल कंप्लीट करने से पहले मर जाते हैं, तो वो जो आपको नंबर्स मिलते हैं वो इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट होता है। समझ में आ गया? तो अब देखो क्या है, हरियाणा में पर कैपिटा इनकम सबसे ज्यादा थी, लेकिन वहां पे इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट कितना है, थर्टी है, मतलब हजार में से तीस बच्चे अपना पहला बर्थडे नहीं बना पाते हैं, ठीक है, सो सैड। अगली चीज क्या है, केरला, जहां पे इनकम चाहे कम थी लेकिन वहां पे हजार में से दस ही बच्चे ऐसे हैं जिनकी डेथ होती है, बाकी 990 सर्वाइव कर जाते हैं, अपना फर्स्ट बर्थडे बनाते हैं, हैप्पी बर्थडे टू देम, ठीक है। अगली चीज क्या है, बिहार में स्थिति थोड़ी और खराब है, कितनी, 35 है, ठीक। तो अब आप क्या देखोगे, अब आप हरियाणा को फर्स्ट क्यों नहीं बोल रहे थे, अब समझ में आया कि चाहे इनकम ज्यादा हो लेकिन दूसरे पैरामीटर्स पे क्या है वो परफॉर्म नहीं कर रहा है। तो डेवलप्ड स्टेट्स की अगर बात करें तो केरला को फर्स्ट प्राइज दे देंगे हम, ठीक है। वैसे ही लिटरेसी रेट हो गया, लिटरेसी रेट क्या होता है आप समझो, ठीक है। लिटरेसी रेट क्या है, literacy rate measures the population of literate population, ठीक है, measures the proportion of literate population in the seven and above age group. सात और सात साल से अबव के एज ग्रुप में कितने बच्चे ऐसे हैं जो लिखना और पढ़ना जानते हैं, उससे आपको क्या मिल जाएगा, उससे आपको, आपको उससे क्या मिल जाएगा, उससे आपको यह पता चल जाएगा कितने लोग लिटरेट हैं। तो लिटरेसी रेट मतलब सात और सात से अबव एज ग्रुप में वो सेक्शन, वो proportion of population who can read and write, ठीक है। तो पूरी पॉपुलेशन में से सात साल से और सात साल से ऊपर वालों में कितने लोग ऐसे हैं जो लिखना और जानना, लिखना और पढ़ना जानते हैं, वो लिटरेट कहलाएंगे। अब वही लिटरेसी रेट जैसे देखोगे तो हरियाणा में अगेन पैसा ज्यादा है लेकिन लिटरेसी रेट केरला से कम है। क्यों? क्योंकि केरला का लिटरेसी रेट क्या है, 94% out of the total population है, whereas the literacy rate of Haryana is 82, ठीक है। अब आते हैं नेट अटेंडेंस रेशियो में। हाँ जी, ये कंफ्यूज करता है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी और लिटरेसी रेट तो समझ में आ गया आपको, लेकिन नेट अटेंडेंस जो है ये कंफ्यूज करता है, इसे समझो अच्छे से। तो नेट अटेंडेंस रेशियो की अगर बात होती है ना, तो net attendance ratio is the total number of children of the age group 14 to 15 years attending schools as a percentage of total number of children in the same age group. ये डेफिनेशन ऐसी आती है, टप्पा खाती बाउंसर लग के निकल जाती है। फिर से एक बार समझाता हूं मैं आपको, ऐसे समझो एग्जांपल से। आपकी सोसाइटी है, ठीक है, आपकी सोसाइटी में 14 से 15 साल, आप भी सब 14-15 वाले ही हो, ठीक है, तो 14 से 15 साल वाले बच्चे कितने होंगे, तो आप बोलते हैं सर बच्चे तो बहुत सारे हैं ऐसे शाम में ग्राउंड पे निकलते हैं तो समझ नहीं बैठती कौन किसका है, ठीक है, लेकिन, लेकिन क्या है, 14 से 15 साल वाले बच्चे जो है 50 बच्चे होंगे। अब 50 बच्चों में से मैं अगर आपसे पूछूं 50 बच्चों में से कितने बच्चे स्कूल जाते हैं, तो आप बोलोगे पूरे 50 के 50 जाते हैं, सभी स्कूल जाते हैं, ठीक है। आपकी सोसाइटी में जाते हैं बाबू, लेकिन पूरे देश में सभी नहीं जाते हैं, ठीक है। तो क्या हो रहा है यहाँ पे कि 50 में से 50 पूरे जा रहे हैं, तो अब मैं क्या बोल दूंगा कि आपकी सोसाइटी का नेट अटेंडेंस रेशियो 100% है, मतलब कि out of the total population in the proportion of 14, in the, uh, age group of 14 to 15, ठीक है, out of the total population in the age group of 14 to 15, आपकी कंट्री, आपकी सोसाइटी 2 मिनट के लिए कंट्री है, तो जैसे वो 50 बच्चे का टोटल पॉपुलेशन हो गया, उसमें से कितना प्रपोर्शन स्कूल जा रहा है, ठीक है, तो वो तो 100% पूरे ही 50 जा रहे हैं, तो आप क्या कहोगे कि नेट अटेंडेंस रेशियो हमारा 100% है। लेकिन when we talk about country, तो कंट्री में क्या देख रहे हैं आप, in the total number of children of the age group 14 to 15, ठीक है, 14 टू 15 इयर्स अटेंडिंग स्कूल, ठीक है, attending school as a percentage of total number of the children in the same age group. तो वही 14 से 15 साल के एज ग्रुप में
कंट्री में जितने भी बच्चे हैं उनमें से कितने बच्चों का परसेंटेज, कितने बच्चों का प्रपोर्शन जो है, ठीक है, वो स्कूल जा रहा है। मान लीजिए क्या हो रहा है कि 14 से 15 साल के 1 करोड़ बच्चे हैं, लेकिन 1 करोड़ बच्चे में से मात्र 90 लाख बच्चे जा पा रहे हैं, ठीक है, तो 90 लाख बच्चे जा पा रहे हैं, 10 लाख बच्चे नहीं जा पा रहे हैं। तो आप क्या कहेंगे कि आपकी कंट्री का नेट अटेंडेंस रेशियो 90% है, क्योंकि 10% स्टूडेंट स्कूल नहीं जा रहे हैं, ठीक है। तो नेट अटेंडेंस रेशियो मतलब कि उस एज ग्रुप में से कितने बच्चे स्कूल जाते हैं, ठीक। तो आप वही देखोगे तो हरियाणा में 61 है बस, मतलब हर वो 14-15 साल का बच्चा जिसे स्कूल जाना चाहिए, लेकिन उसमें से साठ और एक इकसठ प्रतिशत जो 61% बच्चे ही स्कूल जाते हैं, लेकिन वही केरला में 83 और बिहार में 43 है। तो इस तरह से आपने क्या देखा, इस तरह से आपने डेटा देखा। अभी डेटा नंबर्स है, हर डेटा हर नंबर को याद करना जरूरी नहीं, लेकिन एसेंस समझना जरूरी है। तो अब आपको क्या समझ में आया? अब अगर हम कंक्लूजन निकालने की बात करें यहाँ पे, ठीक है, ये इनकम एंड अदर क्राइटेरिया पे, तो आपको क्या कंक्लूजन निकालना होगा कि इनकम, जैसे हम क्या करते हैं, जैसे अगर हम बात करें, ठीक है, कि कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, अब ये कंट्रीज की बात हो रही है कि इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरिया होना चाहिए। क्यों? क्योंकि इंडिविजुअल्स भी अपने गोल्स को इनकम से बाहर ले जाके देखता है, ठीक है, and the same applies for the nation, ठीक। तो अब वहां पे अगर आप ये कंट्री के अंदर जो स्टेट्स है उसके डेटा से समझोगे तो इनकम ज्यादा हो सकती है, इसका मतलब ये नहीं कि डेवलप्ड होंगे। क्यों? क्योंकि इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरियाज होते हैं, जैसे हमने देखा हेल्थ, जैसे हमने देखा एजुकेशन, जैसे हमने देखा एजुकेशन, ठीक है। तो ये सारे एस्पेक्ट्स थे कि आप कंट्रीज को कंपेयर जब करोगे तो आप दूसरे एस्पेक्ट्स को भी कंसीडर करोगे। फाइन, यहां तक चीजें समझ में आई है। अभी जो दूसरे एस्पेक्ट है ना कि अब चलो सर इनकम तो हम ऐसा है कि काम करके बढ़ा लेंगे इनकम, लेकिन ये दूसरे एस्पेक्ट्स हेल्थ जो, एजुकेशन जो है, अब बच्चों को घिस घिस के ले जाने से तो रहे स्कूल में बिठा के आने से, ठीक है, दूसरे एस्पेक्ट्स जो है वो कैसे बेहतर होंगे। तो यहां आपके सामने एक टॉपिक आता है पब्लिक फैसिलिटीज का। पब्लिक फैसिलिटीज से आपको क्या समझ में आता है? पब्लिक फैसिलिटीज की अगर हम बात करें ना, तो पब्लिक फैसिलिटीज देखो, the name itself is explaining all those facilities which are enjoyed by public in general. जनता एक साथ जिन फैसिलिटीज का कह सकते हैं इस्तेमाल करती, जनता एक साथ जिन फैसिलिटीज को एंजॉय करती है वो पब्लिक फैसिलिटीज कहलाती है, वो फैसिलिटीज पब्लिक फैसिलिटीज कहलाती है। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर हम देखें तो ये एक लाइन बहुत भारी लाइन है, money in your pocket can not buy all the goods and services that you may need to live well. ठीक है, अच्छा जीवन जीने के लिए हर वो चीज जो आपको चाहिए रहती है वो आप पैसे से नहीं खरीद सकते हो। ठीक है, कैसे? जैसे रिस्पेक्ट की बात हो रही है, आप आपके पास इतना पैसा है कि आप ऐसे नोट चिपका चिपका के घूमते रोड पे, ठीक है, लेकिन क्या है, लेकिन आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं करता है। अब जीने के लिए तो वो रिस्पेक्ट भी चाहिए रहती है, ठीक, लेकिन जब आपकी कोई रिस्पेक्ट नहीं करता तो उसके चलते क्या समझ में आ रहा है, उसके चलते ये समझ में आ रहा है कि आप खुश नहीं रह पाओगे कभी, समझ में आया, आप कभी खुश नहीं रह पाओगे। तो वही चीज यहां पे है, ठीक, क्या कि जैसे आपके पास कितना ही पैसा हो लेकिन अगर एनवायरमेंट पॉल्यूशन फ्री नहीं है, पॉल्यूशन फ्री नहीं है मतलब क्या है कि वेस्टर्न कंट्रीज में खूब इंडस्ट्रीज है, खूब पैसा है, पर कैपिटा इनकम भी ज्यादा है, लेकिन वहां क्या हो रहा है, वहां पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, पॉल्यूशन बहुत ज्यादा है, तो उसके चलते क्या हो रहा है, उसके चलते आपको ये देखने को मिलेगा, उसके चलते देखने को मिल रहा है कि पैसे से लोग खुश नहीं है क्योंकि उनको साफ शुद्ध वातावरण चाहिए जो नहीं मिल पा रहा है, चाहे कितना ही पैसा हो, ठीक है। अब पैसे से तो ऐसा रहा कि आप हवा साफ कर लोगे, ठीक। दूसरी चीज क्या है, प्रोटेक्शन फ्रॉम इंफेक्शियस डिसीजेस। और ये जब शब्द लिखता हूं ना, लोगों को ऐसा घाव सा लग जाता है बहुत जोर से, क्यों? क्योंकि ये आया था कौन, कोरोना, ठीक है, तो अब क्या है कि चाहे किसी ने कितना भी पैसा कमाया हो, ये सबके गले जाके बराबर लगा, ठीक है, गरीबों को भी परेशान किया, अमीरों को भी परेशान किया। तो क्या हो गया कि सिर्फ पैसे से आपका डेवलपमेंट नहीं हुआ है। क्यों? क्योंकि ये जो सारी चीजें थी ये भी हमारे क्या करती है, डेवलपमेंट को इन्फ्लुएंस करती है। तो कुछ चीजें यहाँ पे ऐसी होती है जो पब्लिक फैसिलिटीज की कैटेगरी में आती है। For example, safe clean environment is can be ensured with the help of public participation and public facilities. Public participation हो, पब्लिक फैसिलिटीज अच्छी हो, ट्रांसपोर्टेशन अच्छा हो, तो क्या होगा, लोग कम गाड़ियां बाहर निकालेंगे, तो उससे क्या होगा कि एनवायरनमेंट उतनी पॉल्यूट नहीं होगी, एनवायरनमेंट पॉल्यूट नहीं होगी तो आप क्या कर रहे हैं यहाँ पे पब्लिक फैसिलिटीज जो कहीं ना कहीं आपके उस गोल को फुलफिल कर पा रही है। Protection from from infectious diseases, क्या हो रहा है अब यहाँ पे, जैसे इंडिविजुअल्स हैं, इंडिविजुअल्स जो क्या है, इंडिविजुअल्स अब मान लो कि हमारे पास पैसा है बहुत सारा, लेकिन हमने क्या करा कि हम सबने अपने अपने पैसे आ, को पूरा अंदर तिजोरी में भर के रख दिया, लेकिन बाहर इंफेक्शन फैला हुआ तो उस पैसे को आप देखते रहो, पैसा आपको देखता रहेगा, पैसा किस काम का रहेगा, क्योंकि बाहर इंफेक्शन फैला हुआ है, लॉकडाउन लगा हुआ है, समझ में आ रहा है? तो उसी केस में क्या है कि वो प्रोटेक्शन जो है इंफेक्शियस डिसीजेस तब हो पाएगा जब चाहे पैसा वाला हो चाहे पैसे वाले ना हो, ठीक है, सभी लोग क्या करेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करेंगे, सभी लोग लॉकडाउन का पालन करेंगे। समझ रहे हो मेरी बात को? तो कुछ चीजें पब्लिक इन जनरल एक साथ एंजॉय कर सकती है और उन्हें एक साथ प्रोवाइड करके क्या है, इनकम के अलावा जो दूसरे एस्पेक्ट है उस पर बेहतरीन काम किया जा सकता है, वो पब्लिक फैसिलिटीज की कैटेगरी में आ जाएगी। सिग्निफिकेंस क्या है पब्लिक फैसिलिटीज की, तो देखो ध्यान रखना है, what do understand by public facilities, तो all those facilities which are enjoyed by general masses in together are known as public facilities. ठीक है, पब्लिक फैसिलिटीज की सिग्निफिकेंस ये है कि for many of the important things in life the best way, also the cheapest way is to provide these goods and services collectively. ये सारी गुड्स और ये सारे सर्विसेज कलेक्टिवली प्रोवाइड किया जाए, पब्लिक फैसिलिटीज के फॉर्म में प्रोवाइड किया जाए, क्योंकि ये तरीका बेहतरीन होगा और ये तरीका सबसे सस्ता भी होगा। बेहतरीन और सस्ता कैसे होगा वो मैं समझाता हूं। जैसे मान लीजिए ट्रांसपोर्टेशन है, अब ट्रांसपोर्टेशन के आप सभी को स्कूल जाना है, आप सभी को स्कूल जाना है तो क्या होगा, वो सभी को स्कूल जाने के लिए सब अपनी अपनी गाड़ी से जाएंगे, उतना ही पेट्रोल जलाओगे, उतना ही एनवायरनमेंट को पोल्यूट करोगे, उतना ही टाइम भी जाएगा। सबको एक ही बस से पहुंचा दिया जाए तो क्या रहेगा, आसान रहेगा। ठीक है, तो ट्रांसपोर्टेशन जैसे क्या है, एक वो है कि पब्लिक फैसिलिटी है और पब्लिक फैसिलिटी के तरह ही उसको बेहतरीन एंजॉय किया जा सकता है। वैसे सिक्योरिटी, अब क्या है, सिक्योरिटी गार्ड जो है, कवर्ड कैंपस होते हैं सोसाइटी के, एक सिक्योरिटी गार्ड को आप खड़ा कर देते हो गेट पे, वो क्या करता है, रात भर सीटी बजाते रहता है, किसी किसी को सोने नहीं देता है, लेकिन वो क्या करता है, आपकी सुरक्षा कर लेता है। ठीक है, अब क्या होगा, वहीं पे सुरक्षा की बात आएगी तो अब अगर आप इसको आप इसको पब्लिकली एंजॉय कर रहे हो, देखो नॉर्मली पब्लिक फैसिलिटीज को ऐसे भी एसोसिएट किया जाता है कि जो गवर्नमेंट प्रोवाइड करे, गवर्नमेंट प्रोवाइड करे, साथ ही साथ इंडिविजुअल्स जो है वो पब्लिकली एंजॉय करे, तो वो भी पब्लिक फैसिलिटी कहलाएगी। ठीक है, तो जैसे वो सिक्योरिटी गार्ड वाला एग्जांपल है, अगर सब अपने अपने घर के सामने एक एक सिक्योरिटी गार्ड खड़ा करेंगे, पैसा भी ज्यादा लगेगा और उसकी जरूरत भी नहीं है। आप सुबह उठ के बाहर निकलोगे, साहब जी पैसा दो, चालू हो जाएगा वो। ठीक है, तो इस सेंस में क्या है, इस सेंस में कुछ फैसिलिटीज हम कलेक्टिवली एंजॉय करते हैं तभी चीपेस्ट और बेस्ट वे में उसे एंजॉय कर सकते हैं। तो इस सेंस में पब्लिक फैसिलिटीज क्या है, पब्लिक फैसिलिटीज आर इंपॉर्टेंट. ठीक है, because money in our pocket can not buy all the goods and services that may need to live well. For example जैसे स्कूल का ही है कि एजुकेशन जो है, हो सकता है आपके पास पैसा ज्यादा हो, लेकिन क्या है अगर और भी बच्चे पढ़ना नहीं चाहेंगे तो आपके आसपास स्कूल ही नहीं होंगे, ठीक है, आप भी नहीं पढ़ पाओगे। तो जब पब्लिक अवेयर होगी उन फैसिलिटीज के लिए तब वो आपको मिल पाएगा, ठीक है। और दूसरी चीज क्या है, पब्लिक फैसिलिटीज का सिग्निफिकेंस ये, ये भी है कि with the increase in public facilities other criteria also enhances. अगर पब्लिक फैसिलिटीज पे फो, फोकस किया जाएगा तो जो दूसरे क्राइटेरियाज हैं जो कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए इस्तेमाल किए जाते हैं अदर देन इनकम, वो भी ऑटोमेटिकली इंप्रूव होंगे। जैसे क्या होगा, पब्लिक फैसिलिटीज में हेल्थ और एजुकेशन आ गया। अब हेल्थ और एजुकेशन जब सरकार उस चीज पे ध्यान देगी, जैसे केरला की सरकार ने ध्यान दिया when compared with other states, दूसरे स्टेट्स की अपेक्षाकृत केरला की सरकार ने हेल्थ और एजुकेशन जो कि पब्लिक फैसिलिटी का पार्ट है, क्योंकि पब्लिक इन जनरल हेल्थ के बारे में, एजुकेशन के बारे में सोचती है और इन जनरल सभी को हेल्थ और पब्लिक एजुकेशन चाहिए रहता है, ठीक है। तो जैसे क्या है कि पब्लिक फैसिलिटीज में जब हेल्थ एजुकेशन पे ध्यान दिया जाएगा तो एनालाइज करो, उससे क्या होगा, उससे ओवरऑल डेवलपमेंट होगा ही होगा। और एग्जाम्पल में वही बताया गया है क्या कि केरला का परफॉर्मेंस आपको ये जो रिपोर्ट देखने को मिल रही है, ये जो कंपेरेटिव डेटा देखने को मिल रहा है, इसमें केरला का परफॉर्मेंस बेहतरीन क्यों निकल के आया, क्योंकि वहां पे आप देखेंगे तो Kerala has low infant mortality rate because it has adequate provision for basic health and education facility. Basic health है तो जच्चा और बच्चा जो है, मां और बच्चा दोनों ही हेल्दी रहेंगे तो बच्चे की डेथ होने के चांसेस कम हो जाएंगे। एजुकेशन फैसिलिटीज है तो people are aware about good health, ठीक है, कि मैटरनिटी बेनिफिट्स क्या होते हैं, किस तरह से ध्यान रखा जाए जब एक महिला प्रेग्नेंट होती है, क्योंकि एजुकेशनल बेनिफिट्स है, एजुकेशनल फैसिलिटीज है, वहां पे नर्सिंग वार्ड अच्छा होगा। समझ में आ रही है मेरी बात? तो इस तरह से क्या है कि इनकम चाहे कम हो केरला में, कहां से, हरियाणा के कंपैरिजन में, लेकिन वहां पे इन फैसिलिटीज का एक इंपॉर्टेंट रोल होता है। Similarly in some states the public distribution system functions well, ठीक है। पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम क्या होता है, पीडीएस, जहां पे राशन शॉप्स वगैरह होते हैं ना, ये जैसे पीडीएस होता है, वैसे क्या है हेल्थ फैसिलिटीज होती है। तो इन पे भी फोकस करके आप क्या कर सकते हो, इन पे भी फोकस करके आप दूसरे क्राइटेरियाज जो इनकम के अलावा कंपैरिजन के लिए डेवलपमेंट का एस्पेक्ट होते हैं वो इंप्रूव किए जा सकते हैं, वो इंप्रूव किए जा सकते हैं। तो health and nutritional status of people of such state is certainly likely to be better, जहां पे पीडीएस सिस्टम होगा, जैसे आंध्र प्रदेश हो गया, तमिलनाडु हो गया, ठीक है। तो चाहे पैसा कम हो लेकिन पब्लिक फैसिलिटीज की मदद से वो जो कंपैरिजन की बात आती है या फिर जो कह सकते हैं कि ओवरऑल डेवलपमेंट की बात आती है, वो आपको बेहतरीन होते को देखने मिल जाएगी, ठीक है। अब एक दो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे बीच बीच में, इन दो कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझना। एक है बॉडी मास इंडेक्स और दूसरा जो है वो अलग चीज है। बॉडी मास इंडेक्स से आपको क्या समझ में आता है, ठीक है, मतलब बॉडी है स्केलेटन, देखो सिंपल समझा रहा हूं बहुत, बॉडी है स्केलेटन, उसके ऊपर जितना मास है ना आपके अंदर, ठीक है, मास मतलब क्या है, वजन वाला मास, ठीक है, साइंस वाला मास नहीं, तो यहाँ हाँ मतलब वैसे ही रिलेट होता है वैसे तो कुछ कुछ, ठीक है। तो ये बॉडी के ऊपर जितना मास है, ठीक है, उस मास के बेसिस पे आपको क्या कर दिया जाता है, रैंक कर दिया जाता है कि आप, आ, आप कह सकते हो ठीक ठीक हो, ठीक है, आप ठीक ठीक से थोड़ा ठीक ठीक हो, या फिर आप बिल्डर हो, ठीक है। तो उस तरह से क्या है, तो ये बॉडी मास इंडेक्स होता है। ये तो बहुत इन जनरल समझा दिया मैंने। अब आपको अगर बेसिकली बताऊं तो डिपेंडिंग ऑन, जैसे पैसा तो खूब है, अब ये इंसान ऐसा है तो ऐसा थोड़ा ना कि शर्ट के अंदर ऐसे पैसा लगा के फिर बॉडी दिखाएगा देखो मेरी बॉडी बन गई, ठीक है। यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे पैसे के अलावा आपका हेल्थ स्टेटस जो है, इन सारी चीजों को भी इंपॉर्टेंट कंसीडर किया जाता है। बीएमआई वैसे तो एक एक्टिविटी के फॉर्म में दिया है, क्वेश्चन आने की पॉसिबिलिटी कम होती है, लेकिन मैंने कहीं कहीं यूनिट टेस्ट वगैरह में देखे हैं, इसके लिए मैं पढ़ा रहा हूं आपको, समझ लो। तो बीएमआई क्या होता है, body mass index, basically it is a criteria, ठीक है, एक इंडेक्स है जिसका इस्तेमाल किया जाता है वेदर अ पर्सन, जिसका इस्तेमाल किया जाता है ये पता लगाने के लिए कि whether a person is nourished, under nourished और ओवरवेट, ठीक है। मतलब वही है कि ये चलो ये तो क्या है नरिश्ड हो जाएगा, इसके नीचे अगर कुछ आता है ये वाला, ठीक है, ये अंडर नरिश्ड में चले जाएगा, ठीक है। ओवरवेट, इसे ओवरवेट नहीं कहेंगे, बुरा लग जाएगा उसे, लेकिन फिर भी मतलब जिसका वेट जो है उसके हाइट के प्रोपोर्शन में ज्यादा होता है वो ओवरवेट कहलाता है। कैसे निकाला जाता है ये इंडेक्स, कैसे काम करता है वो समझाता हूं, देखो समझना है अच्छे से क्या हो रहा है। How to find out BMI, body mass index कैसे पता लगाओगे, तो बॉडी मास इंडेक्स ऐसे पता लगाया जाता है, when the weight of a person in KG, ठीक है, is divided by the height in metre square, you will get a number. Fine. जैसे क्या होता है कि एक इंसान है, ठीक है, आप हो, मान लो आपका वजन 25 किलो है, 25 किलो है और आपकी हाइट कितनी है, 1 मीटर स्क्वायर है, 1 मीटर स्क्वायर आपकी हाइट होगी, ठीक है, 1 मीटर स्क्वायर हाइट को मीटर स्क्वायर में करना रहता है, ठीक है, तो 1 metre square is equal to 1, तो आपका, आपका ये जो आपने एक फिगर निकाला, वो फिगर कितना निकल के आया, 25। अब ये 25 आपका बीएमआई कहलाएगा, मतलब आपकी बॉडी का वेट, ठीक है, आपके हाइट के मीटर स्क्वायर से डिवाइड किया गया तो आपको एक नंबर मिला। उस नंबर को अगर आप देखेंगे तो वो नंबर आपको आपकी स्थिति बता देगा, अंडर नरिश्ड हो, ओवरवेट हो या फिर, अ, नरिश्ड हो, ठीक है। तो एक स्केल बना लो अब यहाँ पे कि आपका अगर नंबर क्या है 18 से कम आ रहा है, 18 से कम कैसे आ रहा है कि मान लो 1 मीटर स्क्वायर आपकी हाइट है और आपका वेट मान लो क्या है 15 किलो ही है। अब 1 मीटर स्क्वायर हाइट तो हो गई लेकिन वेट 15 किलो ही है, तो क्या हो जाएगा, बॉडी मास इंडेक्स कितना निकलेगा, बॉडी मास इंडेक्स 15 निकलेगा, ठीक है। अगर 15 कर देते इसे तो आप क्या कहलाओगे, आप स्केल में 18 से, से नीचे आ गए, तो जो 18 से नीचे होगा, ठीक है, लेस देन 18 होगा तो वो क्या कहलाएगा, अंडर नरिश्ड कहलाएगा, ठीक। और अब क्या होगा, मान लो कि आपका वेट अगर 30 किलो है, हाइट से स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो बीएमआई आपको नंबर भी 30 मिल जाएगा। तो अगर ये आपका नंबर क्या होता है 25 से ऊपर जाता है तो आप ओवरवेट कहलाते हो, ठीक। 18 और 25 हो गया, और अगर इसके बीच में आता है कहीं, इसके बीच में आता है कहीं, तब आप क्या कहलाओगे, तब आप कहलाओगे नरिश्ड, ठीक है। तो ये बॉडी मास इंडेक्स है, सिंपल सी चीज क्या है, एक इंडेक्स है जिसकी मदद से हम ये पता लगा सकते हैं कि whether a person is nourished, under nourished और ओवरवेट। इस पे आप क्या करते हो, इस पे आप पर्सन के वेट को उसके हाइट के मीटर स्क्वायर से डिवाइड करके आपको एक नंबर मिलता है और उस नंबर को आप ये तीन अलग-अलग, अ, नंबर्स की कैटेगरी में डाल के पता लगा सकते हो, ठीक है। बॉडी मास इंडेक्स को कैलकुलेट करते समय सिर्फ एक, अ, एक्सपेक्टेशन, अ, एक एक्सेप्शन रहता है, वो एक्सेप्शन क्या है कि ग्रोइंग चिल्ड्रन जो रहते हैं ना, मतलब जो ग्रोइंग चिल्ड्रन, ऐसा नहीं आएगा, growing children are not evaluated on body mass index. तो बीएमआई बढ़ते हुए बच्चों का नहीं निकाला जाता, जब जिसकी ग्रोथ रुक जाती है उसका बीएमआई निकाला जाता है। बढ़ते हुए बच्चे मतलब क्या होता है, जिनकी हाइट बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि जैसे मान लो जो छोटे बच्चे रहते हैं तो वो क्या रहता है, वैसी स्थिति रहती है कि एकदम गब्दू से रहते हैं, क्या कि बहुत ज्यादा चबी रहते हैं, छोटे ऐसे रहेंगे लेकिन ऐसे रहेंगे, ठीक है। एकदम से फिर क्या होता है, थोड़ा और जब ग्रो कर रहे होते हैं तो ऐसे बढ़ते हैं वो कि एकदम से हाइट बढ़ जाती है तो दुबले पतले बहुत रहते हैं, लेकिन हाइट उनकी बहुत ज्यादा बढ़ गई। तो इस तरह से ग्रोइंग चिल्ड्रन क्योंकि क्या है वो एक्सेप्शन की कैटेगरी में आ जाएंगे, समझे। तो इस तरह से क्या है, ग्रोइंग चिल्ड्रंस को बॉडी मास इंडेक्स के क्राइटेरिया पे नहीं देखा जाता है। क्लियर हुआ? अब एक और चीज जो है वो है ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट। ये छोटे-छोटे ब्रैकेट में बॉक्स में डिटेल्स दिए हैं, लेकिन मैं इसलिए पढ़ा रहा हूं बार-बार, अगेन वही वाला पार्ट है कि इन पे क्वेश्चंस आने के चांसेस रहते हैं। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट, तो ये भी क्या है, एक रिपोर्ट है। जैसे वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है, वर्ल्ड बैंक निकालता है। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट कौन निकालता है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालता है UNDP, United Nation Development Programme, ठीक है। यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो ये रिपोर्ट निकालता है, ठीक है। ये रिपोर्ट में क्या है, तो इस रिपोर्ट में आप जैसे देखोगे, इस रिपोर्ट में बेसिकली आपको ये बताया जाता है कि अलग-अलग कंट्रीज को आपको कंपेयर करना है तो सिर्फ आप इनकम के बेसिस पे मत करो, जैसा आपने ह्यूमन, अ, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में देखा था। वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट में क्या है, इनकम को क्राइटेरिया मान के अलग-अलग देशों को क्या कर दिया जाता है, नाप दिया जाता है। लेकिन यहां पे इनकम को क्राइटेरिया नहीं मान रहे हैं, यहां पे क्राइटेरिया किसको मान रहे हैं, इनकम के साथ दूसरी चीजों को। Income is an inadequate measure of the level of development, ठीक है। इनकम से आप अगर लेवल ऑफ डेवलपमेंट को कंपेयर करोगे तो अपने आप में पर्याप्त कारण नहीं है, वो इनएडिक्वेट है, ठीक है। तो इसके लिए आप क्या करते हैं, इनकम के अलावा भी दूसरे क्राइटेरिया को कंसीडर करते हैं। वो क्या है, then what are other criteria. सवाल यही है कि आप इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरिया क्या मानोगे। समझ में आ रहा है? देखो ये रिपोर्ट की बात की जा रही है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट एक रिपोर्ट है जो कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम, ये ऑर्गेनाइजेशन है, ये रिपोर्ट पब्लिश करता है। इस रिपोर्ट के पीछे का आधार क्या है? आधार ये है कि इनकम अपने आप में क्या है, एक इनएडिक्वेट मेजर है लेवल ऑफ डेवलपमेंट को नापने का। तो दूसरे क्राइटेरिया क्या है, जब आप बोल रहे हो कि इनकम कंप्लीट नहीं है तो दूसरा बता दो। अभी हमने पढ़ा क्या कि हेल्थ, एजुकेशन, ये सारी चीजें भी इंपॉर्टेंट होती है। तो then what is other criteria, तो व्हाट इज अदर क्राइटेरिया में क्या जाएगा, health, education, standard of living. Standard of living no doubt कहीं ना कहीं इनकम से इन्फ्लुएंस होता है, तो आप क्या कर रहे हो, इनकम के साथ साथ हेल्थ और एजुकेशन को भी कंसिडर कर रहे हो। तो health, education and standard of living are some important factors which are required to be considered, ठीक है। तो हेल्थ और एजुकेशन के साथ साथ में दूसरे एस्पेक्ट्स पे भी फोकस किया जाता है, और दूसरे एस्पेक्ट्स पे जब फोकस करते हो तो उससे आपको क्या मिलती है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट मिलती है, ठीक है। समझ में आया? तो इससे आपको क्या मिलेगी, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट मिलेगी। अब इतना समझ में आया ना कि यूनाइटेड नेशंस डेवलपमेंट प्रोग्राम जो है वो क्या करता है, ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट निकालता है। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में आप इनकम के अलावा दूसरे क्राइटेरियाज को भी कंसीडर करते हो जो इंपॉर्टेंट होते हैं, ठीक है। तो अब इन क्राइटेरियाज के बेसिस पे आप क्या करते हो, आप सभी कंट्रीज में आप ये देखोगे कि वहां हेल्थ का स्टेटस क्या है, एजुकेशन क्या है, और उस देश में हेल्थ का स्टेटस क्या है, एजुकेशन क्या है, और उस देश में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग क्या है, मतलब इनकम को भी इंक्लूड कर लिया आपने। और फिर इस बेसिस पे आप क्या करते हो, इस बेसिस पे you can compare different countries, इस बेसिस पर आप अलग अलग कंट्रीज को कंपेयर कर सकते हो, ठीक है। तो इस बेसिस पर आप अलग अलग कंट्रीज को कंपेयर कर सकते हो। तो compares countries based on educational levels of the people, their health status and per capita income, ठीक है। तो इस बेसिस पर आप क्या करोगे, कंट्रीज को अलग अलग तरह से कंपेयर कर सकते हो, ठीक है, एजुकेशनल लेवल पे, ठीक है, हेल्थ स्टेटस पे और पर कैपिटा इनकम पे। ध्यान रखना, सवाल बनता है कि what do you understand by human development report. Human development report में आप किन किन क्राइटेरियाज को कंसीडर करते हो, तो you are comparing countries on the criterias of education levels, ठीक है, health status and per capita income, per capita income. और इससे आपको, इससे आपको क्या मिलता है, एक इंडेक्स मिलता है। इंडेक्स और रिपोर्ट में क्या डिफरेंस है, तो रिपोर्ट उस डॉक्यूमेंट को कहा जाएगा पूरा का पूरा जो यूनाइटेड नेशन डेवलपमेंट प्रोग्राम ने बनाया है, ठीक है। अब उस डॉक्यूमेंट में आप देखोगे क्या है कि जब आप कंट्रीज को कंपेयर कर रहे हैं तो कोई सा कंट्रीज फर्स्ट नंबर पे आएगा, कोई सेकंड, कोई थर्ड, कोई फोर्थ, कोई फिफ्थ, कोई सिक्स, इस तरह से जितने भी कंट्रीज हैं वो सारे नाप दिए जाएँगे, रैंक दे दी जाएगी सबको, ठीक है। सारे कंट्रीज को जब नाप दिया जाएगा, सारे कंट्रीज को जब रैंक दे दी जाएगी, तब आपके सामने क्या निकल के आएगा, तब आपके सामने एक इंडेक्स निकल के आएगा, तब आपके सामने एक रैंकिंग निकल के आएगी। और जो रैंकिंग निकल के आएगी उसे क्या कहेंगे हम, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहेंगे, ठीक है, उसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहेंगे। क्लियर हुआ, उसे ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स कहेंगे। तो ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स क्या है, it stands for human development index. HDI ranks in the above table are out of the 189 countries in all. तो जैसे अभी 2019 की एचडीआई रैंकिंग देखोगे, समझना है यहाँ पे, हाँ एनालाइज भी करना है, तो 2019 की एचडीआई रैंकिंग जब देखोगे तो इंडिया में क्या है, पर कैपिटा इनकम जैसे अगर आप देखोगे तो 6681 आ रहा है, ठीक है। अब इंडिया का पर कैपिटा इनकम क्या है, म्यांमार, पाकिस्तान, नेपाल, बांग्लादेश से बेहतर है, बहुत ज्यादा है, ठीक है, इन कंट्रीज से। लेकिन अगर आप जब ये देखोगे, ये क्या चीज है, ये लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ। अब वही वाली बात जो मैंने आपको बताया ना, एक नंबर के पॉइंटर्स दिए थे इंपॉर्टेंट, तो अब ये भी आ सकता है, जैसे लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ मतलब क्या होता है, इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट तो समझ में आ गया कि जो बच्चा एक साल कंप्लीट करने से पहले जिसकी डेथ हो जाती है, out of the proportion of thousand life children born. लेकिन यहाँ पे लाइफ एक्सपेक्टेंसी एट बर्थ का मतलब ये होता है कि the average number of year which a person is expected to live, मतलब पैदा होने के बाद में आप बोला जाता है ना कि, अ, क्या है, नेपाल के लोग बहुत लंबे समय तक जीते हैं, तो वो क्या है, वो कैसे पता लगा, भगवान थोड़ी ना है वो, लेकिन ऐसे पता लगा लिया कि क्यों, क्योंकि on an average life expectancy वहाँ ज्यादा है। एवरेज जब निकालोगे तो अमूमन हर इंसान जो है नेपाल का जैसे क्या है 70.8 इयर्स एवरेज निकला है। तो एवरेज निकलने पे आपको क्या समझ में आ रहा है कि वहाँ का हेल्थ स्टेटस इंडिया से अच्छा होगा। क्यों? क्योंकि इंडिया में लाइफ एक्सपेक्टेंसी कितनी है, 69.7 है। तो कुछ देश ऐसे भी हैं जहाँ पे इनकम चाहे कम हो लेकिन इंडिया से दूसरे पैरामीटर्स बेहतर है उनके, जैसे बांग्लादेश में 72 दिया है, समझ में आया। Mean years of schooling of people age 25 and above, ठीक है, तो 25 एंड अबव में जैसे आप देखोगे तो श्रीलंका में 10 साल हर इंसान स्कूल गया ही गया है, ठीक है। मीन ईयर ऑफ स्कूलिंग में मतलब क्या हो जाता है कि
25 साल की उम्र तक में कितने साल बच्चा स्कूल गया है, तो 25 साल की उम्र में जैसे अगर आप देखोगे तो 12 और 3 15 क्लास तो जाना चाहिए, नर्सरी से लगा के ट्वेल्थ तक, ठीक है, 15 साल तो जाना चाहिए। उसके अलावा फिर क्या है, ग्रेजुएशन वगैरह करते हैं तो और 15 3 18 और पोस्ट ग्रेजुएशन कर लिया तो, तो 20, ठीक है, तो वो होना चाहिए कहानी। तो अब जैसे अगर आप देखेंगे मीन ईयर्स जो है तो श्रीलंका में बेहतर है इंडिया से, ठीक है, फिर 6.5 बाकी दूसरे देशों में इंडिया की अच्छी है, ठीक है। अब एचडीआई रैंकिंग की अगर बात करें तो एचडीआई रैंकिंग में जैसे अगर आप देखोगे क्या है तो श्रीलंका की एचडीआई रैंकिंग इंडिया से बेहतर है, इंडिया की कितनी है 130 अकॉर्डिंग टू 2019 डेटा। हाँ डेटा बदल सकता है ये, ध्यान रखना। और दूसरे देशों की इंडिया से और बुरी हालत है, ठीक, लेकिन लाइफ एक्सपेक्टेंसी में क्या है दूसरे देश शायद इंडिया से बेहतर कर गए, जैसे नेपाल हो गया, बांग्लादेश हो गया, ठीक। तो ये सारे डेटा से आपको क्या समझ में आया, ठीक है, ये सारे डेटा को अगर एनालाइज करते हो तो आपको ये समझ में आता है कि despite more income in India, India में इनकम ज्यादा है उसके बावजूद भी क्या है दूसरे देशों में लाइफ एक्सपेक्टेंसी ज्यादा है। तो वही चीज यहाँ पे समझाई गई है कि ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जो है तो उसमें आप कंट्रीज को अलग अलग पैरामीटर्स पे अदर देन इनकम कंपेयर करते हो, ठीक है, जो कि हेल्थ और एजुकेशन होता है। क्लियर हुआ? तो अब कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए आपको एक चीज समझ में आ गई है कि पैसा सब कुछ नहीं होता है। कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए आपने दूसरे एस्पेक्ट्स पे भी फोकस किया है, दूसरे एस्पेक्ट्स पे भी ध्यान दिया है। So this was the story, this was the story. अब एक सवाल है बड़ा इंटरेस्टिंग सा, do you think there are certain other aspects that should be considered in measuring human development? Human development को जब मेजर करने की बात की जाती है तो आपको क्या लगता है कोई और भी क्राइटेरिया होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? इनकम हो गया, हेल्थ हो गया, एजुकेशन, इसके अलावा अगर आपको आपके सामने ये सवाल प्रस्तुत कर दिया जाए कि और कैसे कंपेयर कर सकते हो आप देशों को, जैसे मैं बोल सकता हूं क्या कि आप ये देखो कि किस देश में एनवायरमेंट को कितना डैमेज पहुंचाया, वहां की कम्युनिटी कितना प्रोटेक्ट करती है, वहां की कम्युनिटी कितना ध्यान देती है या नहीं देती है, वो भी एक क्राइटेरिया हो सकता है। तो वैसे ही एनवायरमेंट एक क्राइटेरिया हो सकता है, ठीक है, सेफ एनवायरमेंट अलग अलग कंट्रीज को कंपेयर करने का। तो ऐसे और क्या क्राइटेरिया हो सकते हैं ये आप कमेंट सेक्शन में बताना सब, ठीक है। अगर आपको एक ऑप्शन दिया जाए, सोचो जरा ऐसा, ठीक है। चलिए, तो हमारा ये वाला पार्ट भी कंप्लीट होता है। लास्ट टॉपिक जो है, ठीक है, लास्ट टॉपिक जो है, देखो आपने डेवलपमेंट चैप्टर पढ़ा, डेवलपमेंट में आपने क्या देखा, डेवलपमेंट में आपने देखा कि कितने वेरिएशंस हैं, कंट्रीज को कंपेयर कर लो, इंडिविजुअल्स की बात कर लो, हर जगह मल्टीपल एस्पेक्ट्स पे आपको चीजें सोचना पड़ती है। लेकिन उन मल्टीपल एस्पेक्ट्स पे के अलावा सबसे ज्यादा जिस एस्पेक्ट पे सोचना चाहिए वो होता है कि what is the sustainability of development. Sustainable development और सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट दोनों अलग अलग चीजें हैं। सस्टेनेबल और सस्ट, मतलब सस्टेनेबल डेवलपमेंट और सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट दोनों अलग अलग चीजें हैं। कैसे? सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है कि या, या फिर पहले सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, जो आपने ज्योग्राफी में भी पढ़ा है, ज्योग्राफी चैप्टर वन में पढ़ा है ना, कि मतलब रिसोर्सेज का ऐसे इस्तेमाल किया जाए कि जो हमारी आने वाली फ्यूचर जनरेशन है उस फ्यूचर जनरेशन के लिए क्या किया जाए, रिसोर्सेज को बचाया जा सके, ठीक है, आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए रिसोर्सेज को बचाया जा सके, ये क्या कहलाता है, ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट कहलाता है, ठीक है। अब
सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट का मतलब क्या होता है कि आप जो डेवलपमेंट कर रहे हैं ना, आप जो इंडस्ट्रीज बना रहे हैं, आप जो बड़े-बड़े फैक्ट्रीज लगा रहे हैं, ठीक है, आप जो रोड्स बना रहे हैं, आप जो जंगलों को खत्म कर दे रहे हैं डेवलपमेंट के नाम पे, क्या वैसा डेवलपमेंट लंबे समय तक सस्टेनेबल रहेगा? मतलब हमने क्या करा, हमने टेम्परेचर को कंट्रोल रखने के लिए इतने एसी लगा दिए, इतने एसी लगा दिए कि बहुत सारे एसी लगा दिए। अब एसी तो लगा दिया आपने बहुत सारे, लेकिन वो सारे एसी क्या कर रहे हैं, क्लोरोफ्लोरोकार्बन रिलीज कर रहे हैं, वो ऊपर जाएगी और वो क्या करेगी, वो ओजोन लेयर को डिप्लीट कर देगी और फिर जल जाना सब, ठीक है। तो अब क्या हो रहा है, अब बोल रहे हैं कि आपने डेवलपमेंट जो किया, क्या वो डेवलपमेंट लंबे समय तक चल पाएगा, क्या वो तरीका डेवलपमेंट का सस्टेनेबल है या नहीं है? This is the question. क्या वो डेवलपमेंट का तरीका सस्टेनेबल है या नहीं है, दिस इज द क्वेश्चन. तो अब वहीं पे हमें क्या समझ में आता है, अब हमें वहीं पे ये समझ में आता है क्या कि व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट. समझ में आया आपको कि resources should be used in this way that it are conserved और इट आर रिजर्व्ड और those resources are reserved for future generation, ठीक है। अब वहीं पे अगर आप क्वेश्चन को बदल देते हैं तो इस डेवलपमेंट सस्टेनेबल, तो उस सस्टेनेबल डेवलपमेंट के सामने जवाब ये निकलता है कि हम जिस तरह से विकास का, विकास का रास्ता अपनाए हुए हैं, जिस तरह से विकास को देख रहे हैं, क्या ये लंबे समय तक वैसे ही चल पाएगा, ठीक है। और दोनों में चैलेंजेस है, दोनों में चैलेंजेस क्या है कि हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की जब बात करते हैं तो हमारा डेवलपमेंट जो है वो सस्टेनेबल होना चाहिए, समझे। देखो शब्द में कभी-कभी हो सकता है आप गुमराह हो जाओ, लेकिन एसेंस को पकड़ना कि जब हम सस्टेनेबल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हमें यह इंश्योर करना पड़ता है कि हमारा डेवलपमेंट सस्टेनेबल हो, हम उस तरह से विकास करें कि रिसोर्सेज सस्टेन कर जाए, और अगर हम उस तरह से विकास करेंगे तो ऑटोमेटिकली सस्टेनेबल डेवलपमेंट पे आप फोकस कर लोगे। समझ में आ रही है चीजें? तो development requires consumption of resources, और जब कंजम्पशन होगा रिसोर्सेज का तो रिसोर्सेज का डेप्लीशन होगा, लेकिन वो डेप्लीशन ऐसा ना हो जाए कि वो खत्म ही कर दे, रिसोर्सेज एक्सटेंड हो जाए। हम बच्चों को फोटो दिखा रहे हो कि देखो एक इस तरह से क्या होता था, एक समय पे हरियाली छाई रहती थी, अब तो पूरी खत्म कर दी हमने, ठीक है, वो चीज रहती। तो therefore sustainable use of resources is required and development should be sustainable, ठीक है। इसीलिए क्या है, रिसोर्सेज का सस्टेनेबल यूज हो, ऐसे रिसोर्सेज को इस्तेमाल करो कि वो फ्यूचर जनरेशन के लिए बने रहे, बचे रहे, ठीक है, ताकि, ताकि हम कह सके कि yes development which is taking place is sustainable. Confuse तो नहीं हुई ना, sustainable development, development of sustainable और इस तरह से, ठीक है, सिंपल है। इसको बस दो एस्पेक्ट समझना होगा कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब यह है कि रिसोर्सेज को इस तरह से इस्तेमाल करें कि आने वाली फ्यूचर जनरेशन के लिए बचाया जा सके, और जब आप ऐसा करेंगे तो उससे क्या हो पाएगा, और मतलब ऐसा कब इंश्योर हो पाएगा, जब आप जिस तरह से आज डेवलपमेंट कर रहे हैं ना वो सस्टेनेबल हो, या फिर, अ, इसे कह लीजिए क्या कि सस्टेनेबिलिटी होना चाहिए जो भी डेवलपमेंट हम कर रहे हैं उसमें, ठीक है। अब यहां पे दो एग्जांपल से बहुत अच्छी तरह से समझाया गया है, दो एग्जांपल से बहुत अच्छी तरह से क्या समझाया गया है। एक एग्जांपल दिया गया है ground water in India. Ground water की अगर हम बात करें ना, ग्राउंड वाटर क्या होता है, मतलब जैसे आप देखेंगे तो जमीन है, जमीन के नीचे पानी है, आपको पता है। तो पहले पानी का जो स्तर था ना बहुत ऊपर हुआ करता था। इनफैक्ट मतलब ऐसा कहा जाता था कि आप क्या है, पहले पानी हाथ से निकाल लिया जाता था, मतलब ऐसा नहीं कि बस मिट्टी हटाई पानी निकल आया, लेकिन पचास फीट पे, मतलब हाथ से कुआं खोद के पचास फीट पे लोग पानी निकाल लेते थे, ठीक है, आ, मतलब हाथ हाथों से कुआं खुद जाता था। आज क्या है, 850 फीट तक का बोरवेल होते देखा मैंने अपनी आंखों से, पानी नहीं निकलता है, ठीक है, पानी नहीं निकलता है। तो इस तरह से क्या है, ग्राउंड वाटर जो है, रिसेंट एविडेंसेस हमें ये सजेस्ट करते हैं कि ग्राउंड वाटर जो है वो डिक्लाइन होते जा रहा है। पास्ट ट्वेंटी ईयर्स और ज्यादा पुराना समय नहीं हुआ, पास्ट ट्वेंटी ईयर्स में काफी कुछ बदल गया है, ठीक है। In another 25 years 60% of country would be doing the same if the present way of using these resources continues, ठीक है। और इसी तरह से काम चलता रहा तो आगे आने वाले 25 साल में 60% जो है कंट्री में ग्राउंड वाटर डिप्लीट हो जाएंगे, ठीक है। तो अब यहां पे सवाल वही आता है कि इज दिस डेवलपमेंट सस्टेनेबल, क्या सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट इंश्योर कर पा रहे हैं? ग्राउंड वाटर ओवर यूज हो रहा है? जी हाँ हो रहा है। Can there be development without over use? क्या बिना ओवर यूज के डेवलपमेंट हो सकता है? जब हो सकता है तो हमें सोचना चाहिए, क्यों? क्योंकि इस तरह का डेवलपमेंट सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर नहीं कर रहा है। तो एक एग्जांपल ग्राउंड वाटर का दिया आपको, दूसरा एग्जांपल यहां पे दिया है एग्जॉशन ऑफ नेचुरल रिसोर्सेज, ठीक है। नेचुरल रिसोर्सेज में से एग्जांपल दिया क्रूड ऑयल का। तो क्रूड ऑयल का रिजर्व जो है बताया गया है कि मिडिल ईस्ट में क्या है, 808 मिलियन थाउजेंड मिलियन बैरल्स है, ठीक है। फिर क्या यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका में 50,000 मिलियन बैरल्स क्रूड ऑयल है, और वर्ल्ड में sixteen, one thousand six hundred ninety seven million, thousand million barrel crude oil है। लेकिन क्या है, ये आगे कितने समय तक चलेगा? एक ना एक दिन, जैसे मान लो आपके पास 1 लाख रुपए, 10 लाख रुपए हैं, 1 करोड़ रुपए हैं, तो 1 लाख रुपए से आप बोल सकते हो कि सर हम 4 महीने जिंदा रह लेंगे, ठीक है। 10 लाख रुपए से आप बोलते हो कि सर हम 40 महीने, ठीक है, और 1 करोड़ से आप बोलते हो कि सर हम 400 महीने जिंदा ले लेंगे। लेकिन क्या है, लेकिन बात यही है कि आप क्या उसके बाद 400 महीने के बाद क्या सोचोगे? बोलो सर जब तक तो चले जाएंगे, ऐसा नहीं है ना। तो वही है, जैसे क्या है कि 70 साल तक मिडिल ईस्ट के रिसोर्सेज चल जाएंगे, 10 साल तक अमेरिका के रिसोर्सेज और चल जाएंगे, वर्ल्ड के जो टोटल रिसोर्सेज वो 50 साल तक चल जाएंगे, लेकिन उसके बाद क्या, ठीक है, उसके बाद सस्टेनेबिलिटी का क्वेश्चन आएगा ना कि आपने सब तो धुआं बना के उड़ा दिया क्रूड ऑयल, अब आगे क्या? तो एक इशू ये भी आता है क्या कि is crude oil essential for development process? Yes it is essential. तब क्या होगा, लेकिन जब एसेंशियल है तो आप तो खत्म कर दोगे। तो यहां पे सवाल आता है कि क्या अल्टरनेटिव्स हो सकते हैं, सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट पे फोकस किया जाना चाहिए। कंक्लूजन निकाला जाए तो कंक्लूजन में एक बहुत अच्छी लाइन है जो क्वेश्चन बन के आती है, क्या कि we have not inherited this world from our forefathers. हमारे पूर्वजों ने हमें ये धरती, ये जो रिसोर्सेज है, ये जो प्रकृति में जितने भी, अ, संसाधन हैं, ये हमें दहेज में देके नहीं गए हैं, या फिर मतलब कह सकते हैं हमें, ए, कह सकते हैं क्या कि we have not inherited this from our forefathers, ये हमें, अ, संपत्ति के तौर पे नहीं मिला है कि बस खत्म कर दो, उड़ा दो। We have borrowed this from our future generation, ठीक है। हमने ये जो सारे रिसोर्सेज, ये जो प्रकृति, ये जो संसाधन है, ये हमारी आने वाली जनरेशन से बोरो किया है। और जब आप किसी से कोई चीज उधार लेते हो तो उसका नियम ये होता है कि आपको लौटाना होता है। और इस वाक्य से आपको क्या समझाया गया पता है? इस वाक्य से आपको यह समझाया गया कि रिसोर्सेस को हमें हमारी फ्यूचर जनरेशन के लिए बचाना है, उधार लिए है ना, वापस करना पड़ेंगे, ठीक है। तो सस्टेनेबिलिटी ऑफ डेवलपमेंट वाले एस्पेक्ट पे क्वेश्चन अगर बनता है, what do you by what do you mean by sustainability of development, तो इसमें ध्यान रखना है कि रिसोर्सेस का ऐसे इस्तेमाल किया जाए कि वो क्या रहे, उनका यूज जो है, डेवलपमेंट प्रोसेस जो है वो ऐसे होना चाहिए कि उनका यूज जो है वो सस्टेन्ड रहे, फ्यूचर जनरेशन तक के लिए अवेलेबल रहे, ठीक है। साथ ही साथ क्या है, अगर हम इसी पेस पे डेवलपमेंट करते रहे तो this will create a challenge for us and our upcoming generation in near future. So this was the conclusion. I hope you people enjoyed the chapter. Chapter हमारा होता है यहाँ पे खत्म, पूर्ण आहुति देते हैं, स्वाहा कहते हैं, ठीक है। देखिए एक बार रिकॉल करवाऊंगा मैं, डेवलपमेंट चैप्टर जो है उंगलियों पे देखा जा सकता है, समझा जा सकता है। इंडिविजुअल और नेशंस के कंटेक्स्ट में आपको पूरा चैप्टर समझाया गया। पहले डेवलपमेंट के बेसिक आइडिया को बताया गया कि what may be development for one may not be the development for another, ठीक है, it may be destruction for the another, ठीक है, डिस्ट्रक्शन हो सकता है। डेवलपमेंट की जब बात होती है तो हमारे डेवलपमेंटल गोल्स इनकम के अलावा भी रहते हैं बहुत सारे, जैसे रिस्पेक्ट एक हमारा इंपॉर्टेंट डेवलपमेंटल गोल होता है। इनकम के अलावा हम रिस्पेक्ट को भी देखते हैं, हम देखते हैं कि डिस्क्रिमिनेशन तो नहीं हो रहा, हम ये देखते हैं फ्रीडम है नहीं है, सिक्योरिटी है नहीं है, ठीक है। अब जब हम ये देखते हैं तो जब हम देश की बात करेंगे तो देश के डेवलपमेंट को लेकर भी लोगों के वेरी करेंगे नोशंस, ठीक है। तो नेशनल डेवलपमेंट का नोशन भी वेरी करेगा person to person, place to place. National development की बात हो गई। अब नेशनल डेवलपमेंट की बात अगर आप आते हो कि सब, जब सब नेशन अपना अपना डेवलपमेंट का आइडिया ले सकते हैं तो कंपेयर कैसे करोगे, समस्या है, ठीक है। वही तारों के नीचे से घुस के आना किसी के लिए डेवलपमेंट हो जाएगा। तब यहाँ पे आप क्या देखते हो कि आप एक common criteria, one of the most important attribute क्या ले लेते हो, इनकम ले लेते हो। इनकम कैसे, अब देश तो ड्यूटी पे जाता नहीं टिफिन लेके, तो आप क्या करते हो यहाँ पे आप, आ, पर कैपिटा मतलब टोटल इनकम निकालते हो। टोटल इनकम की भी लिमिटेशन थी, इसके लिए पर कैपिटा इनकम का इस्तेमाल करते हो। पर कैपिटा इनकम की भी लिमिटेशन थी, वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट इस्तेमाल करती है इनकम का कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए, वो सब कुछ पढ़ लिया, ठीक है। अब आप कंट्रीज को कंपेयर करने के लिए इनकम को ही एकमात्र क्राइटेरिया नहीं मान सकते, क्यों? क्योंकि सर आप ही ने बोला कि इनकम एंड अदर गोल्स, तो what are the other criteria other than income? तो इनकम के अलावा भी जैसे क्या होता है, हेल्थ, एजुकेशन, यही चीज ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट में बताई गई है। पब्लिक फैसिलिटीज एक इंपॉर्टेंट कह सकते हैं वो हो जाता है, जरिया हो जाता है जिसके थ्रू आप अदर क्राइटेरियाज को इंप्रूव करने पे फोकस कर सकते हो। ये सारा सब कुछ हो गया, ठीक है। अब ये सारा सब कुछ पढ़ने के बाद में लास्ट में जो टॉपिक था कि डेवलपमेंट अपनी जगह है, लेकिन उस डेवलपमेंट की सस्टेनेबिलिटी को इंश्योर करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है, वो भी हमने पढ़ा, जाना, समझा। एंड I wish कि आप सभी को मजा आया इस चीज में। तो बढ़िया प्यारा सा चैप्टर था, चैप्टर होता है हमारा कंप्लीट, दन दनादन, ठीक है, नाचो गाओ मुस्कुराओ, ये चैप्टर कंप्लीट हुआ है। अब आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट चीज ये कि आपको एनसीईआरटी रीड करना है। चैप्टर मैंने पढ़ा दिया, आपने पढ़ लिया, आपको समझ में आ गया, लेकिन जब तक आप एनसीईआरटी रीड नहीं करोगे पर्पस फुलफिल नहीं होगा, पर्पस फुलफिल नहीं होगा। तो एनसीईआरटी रीड करना बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है। जिस दिन चैप्टर खत्म होता है, जैसे ही आपको चैप्टर मिलता है उसी दिन हम डाउट सॉल्विंग सेशन भी रखते हैं फ्री स्पेशल क्लास में, तो I hope आप ज्वाइन करेंगे। मैं आपको आगे डिटेल्स बताता हूँ स्पेशल क्लास की। इंपॉर्टेंट चीज और भी है जो बहुत सारी, वो ये है कि चैप्टर हमारा कंप्लीट हो गया, उसी के साथ साथ अब आप कुछ अपडेट्स मैं आपको देना चाहता हूँ।
Unacademy स्टोर जो है, Unacademy स्टोर्स कंट्री में अलग अलग जगह ओपन हो रहे हैं। जिस तरह से आप ऑनलाइन में एक लिमिटेशन क्या ही लगती है ना, ये लगती है कि हम मिल नहीं पाते हैं। तो मैं जब भी Unacademy स्टोर जो अभी दिल्ली में ओपन हुआ है वहां विजिट करूंगा तो आप लोगों को जरूर इन्फॉर्म करूंगा, ठीक है। You can visit Unacademy store, experience the feeling of Unacademy, experience the connect between the teacher and students. So you are most welcome, ठीक है। प्लीज do visit अगर आप आसपास हैं तो। जैसे Unacademy स्टोर कहां पे, Poza road, old Rajendra Nagar, near metro pillar one two one, ये यहाँ पे आपको दिल्ली में मिल जाएगा, ठीक है। ओपनिंग हो गई ट्वेल्थ और थर्टींथ मार्च पे ही, तो अगर विजिट नहीं किया तो प्लीज do visit, ठीक है। मैं जाऊंगा जब बताऊंगा। साथ ही साथ, ठीक है, आप Unacademy प्लस पर ये कोर्सेज जो Class 10th के लिए, ठीक है, जो क्लास 10 2022-23 बैच उसके लिए स्टार्ट हुए हैं, इनमें enroll कर सकते हैं। ये जो कोर्सेज हैं, जैसे लक्ष्य बैच जो है, जो सिक्स्थ ऑफ अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है, ठीक है। इनफैक्ट इसमें जैसे कुछ चैप्टर्स पहले किक स्टार्ट के फॉर्म में हम कर चुके थे, ठीक है। तो इस बैच में मंडे ट्यूसडे वेडनेसडे सात से आठ मेरी एसएसटी की क्लास होती है, और भी टाइम टेबल है जहां आपके सारे सब्जेक्ट्स कवर हो जाएंगे, तो इस बैच को आप ज्वाइन कर सकते हैं। साथ ही साथ और भी बैचेस हैं, जैसे पावर पैक बैच स्टार्ट हो रहा है नए सेशन के लिए, सिक्स्थ ऑफ अप्रैल से ही स्टार्ट हो रहा है। फाइन। स्पेशल क्लासेस जो हैं, तो Unacademy प्लस पर क्या दिया जाता है उस चीज को अगर एक्सपीरियंस करना है आपको, किस तरह से क्लासेस होती है, किस तरह से इंटरेक्शन होता है, तो आप स्पेशल क्लासेस ज्वाइन कर सकते हैं, एक डेमो ले सकते हैं। स्पेशल क्लासेस एब्सोल्युटली फ्री होती है। इनफैक्ट स्पेशल क्लास, जैसे आज एक स्पेशल क्लास है, ठीक है, जिस दिन मैं आपको चैप्टर देता हूं उसी दिन मैं स्पेशल क्लास रखता हूं जहां पे आपके डाउट्स और सॉल्व कर सकूं। तो स्पेशल क्लास में आप अपने एडुकेटर के साथ एंगेज कर सकते हैं, इंटरेक्ट कर सकते हैं, पोल्स होते हैं, क्विजेज होते हैं। तो जैसे आज जो स्पेशल क्लास है फोर्थ ऑफ अप्रैल के दिन जो स्पेशल क्लास है छह बजे से सात बजे तक, डाउट सॉल्विंग ऑन डेवलपमेंट, आपने चैप्टर कंप्लीट कर लिया, आपको थोड़ा टाइम दे रहा हूं, गैप दे रहा हूं, फिर हम मिलेंगे और हमारा चैप्टर पे जो आपके डाउट्स है वो कंप्लीट कर सकते हैं। तो ज्वाइन अगर करना है आपको, डिस्क्रिप्शन में मिल, लिंक मिल जाएगी, आप स्पेशल क्लास ज्वाइन कर सकते हैं Unacademy ऐप पर, ठीक है। So if you are planning to take enrollment in all those batches which I show you, ठीक है, Unacademy आप प्लस और आइकॉनिक का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। Unacademy प्लस पे आपको live classes, weekly test, structured courses मिलते हैं, रिकॉर्डेड मतलब ये लेक्चर्स की रिकॉर्डिंग भी रहती है, तो आप अनलिमिटेड एक्सेस रहती है, आप जब चाहे तब देख सकते हैं। आइकॉनिक पे कुछ एडॉन्स रहते हैं जहां पे आपको one to one personal guidance मिल जाती है, ठीक है, टेस्ट एनालिसिस मिलते हैं, एक्सपर्ट्स की गाइडलाइंस मिलती है, स्टडी मटेरियल कस्टमाइज्ड होता है, आपके हिसाब से बनाया जाता है, ये सारे बेनिफिट्स मिलते हैं आपको, ठीक है। अगर बात की जाए प्राइसिंग की, तो यहाँ पे प्राइसिंग है, जैसे अगर आप समझना चाहें चीजों को, तो यहाँ पे जैसे अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे क्या बताया गया है कि 12 मंथ का सब्सक्रिप्शन अगर आप लेना चाहते हैं, जैसे आपके पूरे टेंथ के प्रिपरेशन के लिए, तो आपको ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज में मिलता है। Fine, twelve hundred fifty rupees per month के हिसाब से पड़ता है आपको, ट्वेल्व हंड्रेड फिफ्टी रुपीज के हिसाब से पर मंथ के हिसाब से पड़ता है, ठीक है। लेकिन यहां पे एक बहुत अच्छी चीज बताता हूं मैं आपको कि अगर आप सब्सक्रिप्शन लेते हैं और कोड का इस्तेमाल करते हैं D I G R A J Digraj, तब आपको फ्लैट टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलता है और आपका पर मंथ का ट्वेल्व मंथ के लिए सब्सक्रिप्शन कितने का पड़ता है, one thousand one hundred twenty five only, ठीक है। तो इस तरह से if you are planning to take subscription, you can use the code D I G R A J Digraj and avail the instant discount of ten percent and Enjoy the benefits of Unacademy plus. वैसे ही सब्सक्रिप्शन की अगर बात की जाए आइकॉनिक की, तो आइकॉनिक में क्योंकि एडॉन्स ज्यादा रहते हैं तो उसका प्राइस ज्यादा रहता है, ठीक है। पर मंथ 12 मंथ के पैकेज के हिसाब से 2333 रुपीस का पड़ता है, ठीक है, by using the code D I G R A J Digraj, ठीक है, आपको अगेन यहाँ पे 10% डिस्काउंट मिलता है और ये 2100 रुपीस पर मंथ के हिसाब से आपको मिल जाता है फॉर 12 मंथ, ठीक है। So these were some of the things. और एक और इंपॉर्टेंट चीज कि आपको बहुत सारे Unacademy ऐप पर रेगुलर टेस्ट मिलते रहेंगे। तो रेगुलर टेस्ट में जैसे अभी क्या चल रहा है, इमर्ज चल रहा है, तो इमर्ज जो है अप्रैल 2 से अप्रैल 5 तक चल रहा है, 5 बजे से टेस्ट होते हैं, फ्री टेस्ट होते हैं, आप एनरोल कर सकते हैं again using the passcode D I G R A J Digraj. और इस टेस्ट में आप जब अपीयर करते हैं तो आपको अपनी प्रिपरेशंस कितनी हुई है कितनी नहीं हुई उसके बारे में एक आइडिया मिल जाता है। तो give yourself a chance, appear in the test, देखो कितना पानी है, ठीक है, कितना आपने पढ़ा है कितना नहीं, तो ये सारी चीजें रहती है। I hope you people enjoyed it, आपको सारी चीजें समझ में आ गई है। चैप्टर हमारा यहाँ होता है कंप्लीट पूरी तरह से क्लियर है। तो अभी के लिए हम कहानी को खत्म करते हैं, आगे इसी तरह से और चैप्टर्स में मिलेंगे। Till then stay connected, keep learning, signing off with this, together we can, we will. Thank you, thank you very much.